Hey guys, welcome you all again to Study Civil. Friends, already you know कि मैं पॉलिटी सब्जेक्ट के आपको एनालिसिस, जो पीवाईक्यू एनालिसिस एंड आपको Strategy दे चुका हूं। ठीक है, ये हम क्या कर रहे हैं, ये हम अपना जो 180 डेज Hollistic Plan है कि हमें कैसे अपना सिलेबस खत्म करना है, उसके आ, अंदर चल रहे हैं सारे वीडियोस। अब ये वीडियोस आप सेपरेटली भी देख सकते हैं, जो 2024 की भी जो Mains की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो भी इस वीडियो को देख सकते हैं। अब देखो, मैं आपको एक चीज यहां पे थोड़ा सा बता दूं कि आ, बच्चे, एक क्वेश्चन था बच्चे का कि सर मैं सॉल्ड कौन सी बुक लूं Mains के लिए, Mains की सॉल्ड बुक। तो यहां पे मैं क्लियर कर देता हूं कि सॉल्ड आप बुक कभी मत लीजिए, आप डायरेक्ट क्वेश्चन पेपर लीजिए पीवाईक्यू और उनको खुद से सॉल्व कीजिए। और कैसे सॉल्व करना है ये मैं ऑलरेडी आपको जो मेरा नोट मेकिंग का वीडियो है, नोट मेकिंग, अब आप कहोगे सर आपने तो उसमें नोट मेकिंग सिखाई होगी ना, नहीं my dear friends, मैंने उसमें आपको आंसर राइटिंग सिखाई है। क्यों? जो आप अपने नोट्स में लिखोगे वही तो आप आंसर में लिख के आओगे। आपको कैसे, अब ये आंसर राइटिंग के लिए आपको कैसे सोचना है, जो क्वेश्चंस आपको नहीं आते उनका भी आंसर आपको कैसे लिखना है, किस अप्रोच के साथ आपको क्वेश्चन हैंडल करना है, ये सारी चीजें मैं इस नोट मेकिंग वाली वीडियो में आपको बता चुका हूं। ठीक है, मैं हर वीडियो को ट्राई कर रहा हूं कि एक अलग डायरेक्शन हो, जैसे कि मैंने पॉलिटी के पीवाईक्यू जो एनालिसिस किया था उस तरह से आपको सारे पेपर्स का एनालिसिस करना है कि कौन कौन से क्वेश्चंस पीवाईक्यू में क्या देखना है। जो मैंने पॉलिटी में क्या बताया था कि कौन कौन से क्वेश्चन आपके आ, पूरे फैक्चुअल हैं और कौन से क्वेश्चंस आपके एनालिटिकल हैं या फिर कंसेप्चुअल भी बोल सकते हैं या फिर थ्योरेटिकल बोल सकते हैं, डायरेक्ट जो थ्योरेटिकल है। ओके, अब इसमें से फैक्चुअल जो आप हैं उनमें काफी प्रॉब्लम आती है, लेकिन मैंने आपको प्रूफ दिया कि भाई जो आपका Mains का पेपर है वो बिल्कुल भी फैक्चुअल नहीं है। फैक्चुअल होते हुए भी आप कैसे 100 नंबर बढ़ा सकते हैं, ये भी मैंने आपको पॉलिटी के वीडियो में बताया। जो पॉलिटी का पीवाईक्यू एनालिसिस नहीं देखा तो उनको जाके देखो यार, कम से कम आप जब तक पीवाईक्यू नहीं सॉल्व करोगे ना, नहीं समझोगे, आपको थीम्स ही पता नहीं चलेंगे किस एरिया से वो ज्यादा पूछ रहा है। कई सारे टॉपिक तो ऐसे थे जो जिससे बार बार क्वेश्चन आ रहा है। ओके, तो ये आपको देखना ही देखना है। जैसे एक क्वेश्चन मैंने आपको बताया था डेलीगेशन, हर साल के पेपर में क्वेश्चन आया था 2022 में, 2020 पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में जो न्यू मैनेजमेंट वगैरह, तो इनके हर साल क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आपको इनको फोकस करना है कि कौन कौन सी थीम्स हैं, ये कैसे पता चलेगा आपको पीवाईक्यू एनालिसिस से। अब मैं आपको बता रहा था कि मैं हर वीडियो का एक अलग तरह से अप्रोच बता रहा हूं कि पॉलिटी की वीडियो मैंने आपको बता दिया कि फैक्चुअल और एनालिटिकल कैसे ढूंढना है, और दूसरा जो ओल्ड मार्किंग स्कीम है और न्यू मार्किंग स्कीम है उससे आपको कितना ज्यादा बेनिफिट है। अब वो बेनिफिट मैं आपको यहां पर भी बता देता हूं, पर उससे पहले एक और चीज, इस वीडियो में मैं क्या बताने जा रहा हूं, इस वीडियो में थोड़ा सा आपको अप्रोच बताने जा रहा हूं। जो नोट मेकिंग की वीडियो मैंने आंसर राइटिंग टिप्स आपको दी थी ना, आंसर राइटिंग कि आपको एक तो था, ठीक है, चेन अप्रोच हमारी थी, सेकंड थी स्टेक होल्डर अप्रोच। इन दो अप्रोच से आप बहुत कुछ सोच सकते हैं, ठीक है। एक मैंने बताया था डायमेंशंस, ये मैंने इस तरह से बताए थे आपको, अगर आपने नहीं भी देखा तो बाद में जाके देख लीजिएगा, आपको इस ये वीडियो भी समझ में आएगा, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। ओके, अब इनके मैं ऊपर बताने जा रहा हूं कि कैसे क्वेश्चंस को इनसे हैंडल करना है। कई सारे क्वेश्चन मैं ऐसे बताऊंगा जो आपको नहीं आते फिर भी आप उनका इजीली सॉल्व कर सकते हो उनको। कौन कौन सा ईयर का पेपर हम देखेंगे, थोड़ा सा वीडियो देखो लंबा हो सकता है, लेकिन आ, मैं अगर ये एक घंटे का वीडियो भी है मान लीजिए, ठीक है, फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स का वीडियो है, आपका कम से कम ये पांच से छह दिन सेव कर लेगा आपकी प्रिपरेशन में। मैंने आपको बताया था ना कि हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क में कितना अंतर है, बताया था ना बार बार, ठीक है। तो वही मैं यहां पे उसी अप्रोच को हम यहां पे लगाएंगे। अब जो नई स्कीम के अकॉर्डिंगली क्या है कि नई स्कीम में ये दो मार्क्स का कर दिया है, पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, ये क्वेश्चन हैं, ये मार्क्स हैं, तो अभी two into fifteen means thirty. तो आप सोचो, अब ये जो सबसे शॉर्ट क्वेश्चन है यही सबसे ज्यादा फैक्चुअल आते हैं, जो इससे जो सेवन मार्कर या टेन मार्कर जो रहेंगे वो उतने ज्यादा फैक्चुअल नहीं आएंगे। अब ये तो बहुत अच्छी बात है। तो अब अगर हम ये फैक्चुअल अगर हमें नहीं भी आते तो हम बहुत कम मार्क लूज करेंगे और एनालिटिकल के थ्रू हम बहुत ज्यादा मार्क्स गेन करेंगे। तो यही मैंने आपको उस वीडियो में बताया था पॉलिटी के वीडियो में कि कैसे हम न्यू स्कीम और ओल्ड स्कीम जो दोनों है उसमें से हंड्रेड मार्क कैसे ज्यादा गेन कर सकते हैं, और हंड्रेड मार्क्स बहुत ज्यादा होते हैं, ठीक है। तो आप ये मत सोचिएगा कि पिछले साल का कट ऑफ इतना गया तो मैं उतना ही कट ऑफ ले आऊं तो मेरा Mains निकल जाएगा, नहीं, इस बार कट ऑफ ज्यादा जाने के चांसेस हैं। जिसने ये वीडियो देखा होगा उसके तो हंड्रेड वन परसेंट, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपकी Strategy और डायरेक्शन आपकी बहुत प्रॉपर बनेगी इन वीडियोस के थ्रू। चलिए, ये तो हो गई अब हमारी एक मोटा मोटा ऊपर ऊपर की बात। अब हम चलते हैं क्वेश्चंस पे। ये पेपर है ट्वेंटी ट्वेंटी टू का, ओके। अभी ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन का भी देखेंगे, ट्वेंटी ट्वेंटी का भी देखेंगे, हम सारे पेपर्स देखेंगे, डोंट वरी। अब देखो यहां पे मैं आपको बता दूं कि ये देखो, हम्म, आपको अगर कोई कंफ्यूजन हो, <clears throat> ये मैं पॉलिटी का ऑलरेडी एनालिसिस कर चुका हूं। ये देखो ट्वेंटी ट्वेंटी टू का जी एस टू का पेपर, ठीक है। इसमें इकोनॉमी था पहले, पॉलिटी पहला सेक्शन और सेकंड सेक्शन इकोनॉमी, ओके। ये देखो, अब चलिए, अब देखो यहां पे जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो तो Generally आपको याद ही करने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि उसमें Generally डेफिनेशंस आती हैं या फिर कुछ फैक्ट पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। बहुत ही कम क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जिनको हम एनालिटिकली सॉल्व कर सकते हैं। अब जैसे कि देखो, एक यहां पे मैं आपको ट्रिक बताता हूं, क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ो। अब जैसे प्रोग्रेसिव टैक्सेशन है, आपको नहीं पता है कि प्रोग्रेसिव टैक्सेशन क्या है। वैसे बहुत ईजी चीज है कि प्रोग्रेसिव टैक्सेशन क्या होता है, जब टैक्स पर टैक्सेशन पढ़ते हैं तो आपको पता होता है, लेकिन मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है, कि कैसे सोचना है, थिंक करना है। अब यहां लिखा है प्रोग्रेसिव, मतलब कि धीरे धीरे कोई कोई चीज है वो प्रोग्रेस कर रही है, ओके। कोई चीज क्या है, प्रोग्रेस। और टैक्स वैसे किस पे लगता है, ह्यूमन बींग्स पे, हम लोगों पे। तो ह्यूमन बीइंग है वो धीरे धीरे क्या कर रहा है, प्रोग्रेस कर रहा है।
ओके, अब प्रोग्रेस करने का क्या मतलब होता है टैक्स के फॉर्म में, इकोनॉमी के फॉर्म में, कि आप ज्यादा पैसा कमा रहे हो, यही तो प्रोग्रेस का मतलब है, ठीक है। मतलब मैं इसके फॉर्म में बता रहा हूँ इकोनॉमी का, वैसे प्रोग्रेस का मतलब हर किसी के लिए अलग होता है। ओके, आजकल जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है उसमें भी अलग से डिफाइन कर दिए गए हैं कि एजुकेशन के लिए अलग, हेल्थ के लिए अलग, कि आप हेल्थ में अच्छे हो तभी आपको अबव देन पुअर माना जाएगा। ओके, तो प्रोग्रेस, अब यहाँ पे मैंने बताया ह्यूमन, ह्यूमन क्या करते हैं, प्रोग्रेस करते हैं। प्रोग्रेस किस टर्म में करते हैं, मनी, पैसे के फॉर्म में करते हैं, इकोनॉमिक, फाइनेंशियल। ओके, अब आपने इतना जान लिया, अब आप देख रहे हो कि प्रोग्रेसिव टैक्सेशन मतलब जैसे जैसे कोई ह्यूमन बीइंग प्रोग्रेस कर रहा है उस पर टैक्स लगता जा रहा है, यही इसका डिट्टो मतलब है। तो आप वर्ड्स को भी तोड़ के किसी भी चीज का आंसर निकाल सकते हो। अब यहां पे देखो <clears throat> मिनिमम सपोर्ट प्राइस, अब एमएस के बारे में थोड़े बहुत भी कोई जानता होगा तो उसको यह पता है कि ये फार्मर्स पे लागू होता है। अब फार्मर्स को सपोर्ट करने के लिए, तो फार्मर्स को किस चीज में इंसान सपोर्ट करेगा, तो हम फिर से स्टेक होल्डर के क्या क्या, फार्मर्स के साथ क्या क्या स्टेक होल्डर होते हैं, ठीक है, कि उनकी फसल, उनकी क्या होती है, उनकी फसल, अगर उनके फसल के अच्छे प्राइस मिलेगा, प्राइस लिखा है ना, वही तो उनके लिए मेन है कि फसल का अच्छा प्राइस मिलेगा तभी तो उनको सपोर्ट मिलेगा। तो जब उनके फसल का अच्छा प्राइस मिलेगा, एक मिनिमम प्राइस मिलेगा, मिनिमम, तभी उनको क्या मिलेगा, सपोर्ट। तो ये मतलब हुआ इसका, what is the objective of minimum support price. Got my point कि किस तरह से आप आ, इनको तोड़कर, शब्दों को तोड़ के उन शब्दों के बारे में लिख सकते हैं। हो ठीक है, मान लो कि प्रोग्रेसिव टैक्सेशन कुछ और मतलब है, कोई फर्क नहीं पड़ता यार। आप जब तीन चार में ये टेक्निक लगाओगे तब जाके आपके एक या दो क्वेश्चन भी सही हो गए तो बेटर देन बिफोर हो गया ना। कि आपको जब एक तो होता है कि कुछ ना करो, एक है कि कुछ कर दो तो बाई चांस वो सही निकल जाए। Got my point, what I am trying to say you. Okay my dear friends, next, what is the primary function of International Monetary Fund. कोई फंड है, ठीक है, इंटरनेशनल है, पैसे का फंड है, इसका प्राइमरी फंक्शन क्या है आपको नहीं पता बिल्कुल भी कुछ भी, तो आप चलो जनरल लिख सकते हो कि आ, ये चाहता है कि कोई भी जो देश है उसके डेवलपमेंट वर्क में ये भाग ले सकता है। वैसे आईएमएफ का अलग मतलब है, वो जब क्लासेस होती हैं तब आपको समझाता है। मैं आपको सोचने का तरीका बता रहा हूँ, आपको अप्रोच करने का तरीका बता रहा हूँ कि किसी भी क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करना है। ये तो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं तो इनमें इतना अप्रोच टेक्निक्स नहीं लगती, लेकिन जो लॉन्ग क्वेश्चंस हैं उनमें बहुत बेहतरीन काम करेगी, ठीक है। आप बिना पढ़े भी क्वेश्चंस का आंसर दे पाओगे। Got my point? चलो, what is the primary objective of Madhya Pradesh State Forest Development Corporation? ये अब मध्य प्रदेश की स्टेट फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, इसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा? फॉरेस्ट का डेवलपमेंट होगा, बस यही आपको लिख देना। आपको नहीं भी आता हो तो आपने नहीं पढ़ा इसके बारे में मान लीजिए, ठीक है, वैसे तो पढ़ोगे इन चीजों के बारे में, लेकिन नहीं पढ़ा तो बता रहा हूँ। What is the percentage of child population in Madhya Pradesh as per census? Completely factual question. आता है तो ठीक है, नहीं आता आगे बढ़ोगे, इसमें कुछ आप कोई टेक्निक नहीं लगा सकते, ठीक है। आपको सेंसस अच्छे से 2011 का पढ़ के जाना है क्योंकि हर बार क्वेश्चन आता है, और, और इस और इस बार आपको 2024 के प्री में भी इसके आई थिंक टू क्वेश्चन आए हैं सेंसस से, कितने? दो क्वेश्चन आए हैं, ठीक है।
What is the aim of मुख्यमंत्री ग्रामीण पथ विक्रेता योजना? पथ विक्रेता आपको कुछ नहीं पता तो आप सोचो कि पथ और विक्रेता, जो रोड पे जो विक्रेता होते हैं उनके लिए कोई योजना हो सकती है, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं हंड्रेड परसेंट सही हूं यहाँ पे, मैं ये बता रहा हूं कि आपको सोचना कैसे है वर्ड्स को देखते हुए, ठीक है। व्हाट इज यूजीसी, आपको इसकी फुल फॉर्म पता होगा तो अच्छी बात है, नहीं पता होता तो जैसे महाकाल हो जाएगा, ठीक है। What is the old age according to Oxford dictionary के अकॉर्डिंगली ओल्ड एज का मतलब क्या है? अब भाई ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी आजकल कौन पढ़ता है, सब गूगल पे वर्ड का मतलब देख लेते हैं, ठीक है। Completely factual question. What is mean by deprived classes? हाँ, ये ये एक एनालिटिकल क्वेश्चन आपका बिल्कुल मैं मान सकता हूं कि डिप्राइव्ड क्लासेस से मतलब क्या है। ओके, वंचित वर्ग, वंचित जो किसी चीज से वंचित है। अब वंचित से मतलब क्या है कि इंडिया का डेवलपमेंट हो रहा है, सोचोगे कैसे कि आ, इसमें स्टेक होल्डर कौन हो गए? एक तो हो गए ह्यूमन, हम तो देखो हर चीज में ज्यादातर स्टेक होल्डर रहेंगे ही रहेंगे, ह्यूमन। ओके, ह्यूमन में भी वो पॉपुलेशन ओके जो कि पैसा कमा नहीं पा रही है, क्या पैसा कमा नहीं पा रही है ह्यूमन के अंदर, वो डिप्राइव्ड बोला है ना, ठीक है। तो पुअर वाले जो आ, लोग हैं वो इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है। और इनके ऊपर आप एक और चीज सोच सकते हो कि जो रिच पर्सन है, रिच पर्सन है उनका क्या इफेक्ट पड़ रहा है पुअर के ऊपर। अब इस पुअर के ऊपर हम इस पुअर को देखना है कि ये किस किस चीज से वंचित है। पहले वंचित इंसान कब रहता है? जब उसे नौकरी नहीं मिलती, एम्प्लॉयमेंट, ठीक है। जब वो हेल्थ, ये देखो ये स्टेक होल्डर अप्रोच हो गया, ये मैं जो आपको बता रहा हूं ये स्टेक होल्डर अप्रोच है कि कौन कौन स्टेक होल्डर है किसी भी चीज में। अब पुअर है तो उसे एम्प्लॉयमेंट नहीं मिला इसीलिए वो पुअर है। ओके, सेकंड उसको हेल्थ की अच्छी फैसिलिटीज नहीं मिल रही इसलिए वो पुअर है। उसको एजुकेशन अच्छी नहीं मिल रही इसलिए वो पुअर है। गॉट माय पॉइंट? तभी तो जो इंडिया का जो डेवलपमेंट हो रहा है, इंडिया इंडिया का जो डेवलपमेंट हो रहा है उसमें वो हेल्प नहीं कर पा रहा है, या फिर हेल्प कर रहा है तो उसको उतनी वेजेस नहीं मिल रही हैं, उतनी तनख्वाह नहीं मिल रही है जितनी उसकी मिलनी चाहिए। That's why he is deprived. Okay, वो वंचित वर्ग रह गया, अपनी जो जो उसको मिलना चाहिए, जो जिस प्रोग्रेस में इंडिया के डेवलपमेंट में जितना हिस्सा उसका होना चाहिए वो उतना नहीं हो पा रहा है, वो खुद के लिए भी उतना नहीं कर पा रहा है, ठीक है। और उसकी फैमिली, फैमिली पर क्या इफेक्ट पड़ेंगे, ये मैंने आपको बताया डिप्राइव्ड क्लासेस। देखो ये शॉर्ट में आया है, आपको ये दो तीन पॉइंट लिख दोगे ना, एम्प्लॉयमेंट, हेल्थ, एजुकेशन, इसी में आपको पूरे पूरे नंबर मिल जाएंगे। पूरे तो चलो कोई नहीं देता, लेकिन आपको बहुत अच्छे नंबर मिल जाएंगे। ओके, लेकिन आपको बहुत बड़े में लिखना होता, आपको मान लीजिए टू हंड्रेड वर्ड्स में लिखना होता, तब आप ये ह्यूमन, पुअर, रिच के क्या इफेक्ट्स हैं, ठीक है, कंट्री के डेवलपमेंट हो रही है उसमें उस उसके क्या इफेक्ट्स इनके ऊपर पड़ रहे हैं, क्या इनको आजकल ये जो डिप्राइव्ड क्लास है ये बाहर निकल पा रही है या नहीं निकल पा रही है। ओके, तो ये सारी चीजें आपको इसमें सोच के लिखनी है। मैंने आपको ये वीडियो इसीलिए बनाया, मैं आपको बार बार बता रहा हूं कि मैं आपको सोचना बता रहा हूं कि कैसे आपको ना पता होते हुए भी आप कैसे क्वेश्चन को हैंडल करोगे, ठीक है। What is what is culture according to Vroom and Selznick? तो इनके अनुसार कल्चर क्या है, ये आप देखो जो सोसाइटी है ना, सोशोलॉजी, उसमें बहुत जानोगे। अब यहाँ पे क्योंकि ये ओल्ड सिलेबस के अकॉर्डिंगली है तो आपको मैं ये भी बताता जाऊंगा कि ये टॉपिक किस सब्जेक्ट का है। कोई भी अगर इस पर टॉपिक आता है, Generally इन्होंने क्या है इकोनॉमी के साथ सोशोलॉजी या फिर सोसाइटी में कुछ भी बोलूं आप समझ जाइएगा, सोशोलॉजी या सोसाइटी को मिक्स कर दिया है, ठीक है। What is the write the key objective of sanskar. अब संस्कार का देखो इकोनॉमी में कोई मतलब नहीं है वैसे Generally, ठीक है, ये दूसरे सब्जेक्ट का संस्कार आप थोड़ा बहुत हिस्ट्री में भी पढ़ते हो या फिर सोसाइटी में तो आप पढ़ते ही पढ़ते हो। Okay, which aspect aspect of rural life does community development change. अब देखो सामुदायिक विकास ग्रामीण जीवन के किन पक्षों को परिवर्तित करता है, कंप्लीटली स्टेक होल्डर अप्रोच। यहां पर क्लियरली लिख दिया कि किन पक्षों को, क्या, which aspect of rural life, rural life के, ठीक है, डज कम्युनिटी डेवलपमेंट चेंज। तो अगर कम्युनिटी का कोई डेवलपमेंट हो रहा है वो रूरल लाइफ को कैसे चेंज करेगा, ठीक है। सामुदायिक विकास मतलब एक पूरी एक कम्युनिटी है मान लो, उसका वो डेवलप कर रही है बढ़िया, उसका उसमें परिवर्तन आ रहा है, तो वो क्या रूरल जो लाइफ है, अर्बन नहीं रूरल, ठीक है, जो गांव के लोग हैं उन पर किस तरह से इसका इफेक्ट पड़ेगा, ये बोला है। अब सिंपल सी बात है, जो मैंने यहां पर आपको बताया ये डिप्राइव्ड क्लासेस, ये सारे आप स्टेक अप्रोच को यहां पर भी आ, लगा सकते हो कि अगर कम्युनिटी का डेवलपमेंट हो रहा है तो उनके लोगों का विकास होगा, तभी तो कम्युनिटी का डेवलपमेंट माना जाएगा, करेक्ट। तो सबसे पहले ह्यूमन अप्रोच आ गया। अब ह्यूमन के डेवलपमेंट के लिए क्या क्या चीजें जरूरी हैं, वही सेम चीजें कि आ, उनके पास एजुकेशन अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, कम्युनिटी के पास आ, उन कम्युनिटी को एक भागीदारी मिलनी चाहिए डेवलपमेंट के अंदर, ठीक है। इनके मतलब जो फाइनेंशियल इंक्लूजन होता है ना, ये भी एक आ, वो हो सकता है बहुत अच्छा टर्म कि फाइनेंशियल इंक्लूजन अगर उनका होगा, मतलब उनके पास पैसा आएगा ज्यादा से ज्यादा, वो पैसा सेव करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे, तो उनका और अच्छा डेवलपमेंट होगा। जो सेल्फ हेल्प ग्रुप वगैरह होती हैं, आपने देखा होगा, ठीक है, तो वो सेल्फ हेल्प ग्रुप जो वुमेन्स की होती है ना, वो क्या, वो गांव में ही तो होती है। और आपने कमिटी कमिटी सुना होगा कि महिलाएं बहुत सारी मिलकर एक कमिटी बना लेती हैं, तो वो वो क्या हो गया, वो कम्युनिटी डेवलपमेंट ही तो हो रहा है, उनसे वुमेन का स्टेटस ऊपर हो रहा है। देखो वुमेन भी एक स्टेक होल्डर हो गई, ठीक है, एजुकेशन, फाइनेंशियल, हेल्थ, ठीक है, और वहां का आसपास का जो क्या बोलते हैं सराउंडिंग डेवलपमेंट, सराउंडिंग डेवलपमेंट में क्या क्या आता है, जैसे कि वहां हॉस्पिटल होना चाहिए, वहां पे एजुकेशन के लिए बढ़िया स्कूल होना चाहिए, वहां पे आपकी कनेक्टिविटीज बहुत अच्छी होनी चाहिए ताकि आप जो नियर बाई बड़े हॉस्पिटल में पहुंच सको, नियर बाई अपना सामान जाके बेच सको अच्छी मार्केट में। ये क्या है, ये सब कम्युनिटी डेवलपमेंट में तो आती है। वहां का वहां का वाटर मिलना चाहिए, तो ये क्या है, ये स्टेक होल्डर अप्रोच हुआ। ओके, डायमेंशन हो गए अलग अलग, ऐसे मान लो, तो वो एक ही चीज है। चलिए, हाँ, अकॉर्डिंग टू सेंसस, देखो फिर से सेंसस का क्वेश्चन आया, तो अब आपने पीवाईक्यू पढ़ा तभी तो आपको पता चला कि सेंसस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, not only for pre even for mains. Pre में तो क्वेश्चन आया ही आई, अब आपकी मेंस में भी देखो ये क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है कि 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग शेड्यूल ट्राइब्स की मध्य प्रदेश में पॉपुलेशन क्या थी, तो ये क्वेश्चन आप बिना पढ़े कैसे सॉल्व कर सकते हो? Got my point? I hope so. Okay, now what is Patiala community, where do they reside. और मैं एक चीज और बता दूं कि देखो बच्चे कहां पीछे रह जाते हैं, वो इन्हीं वीडियोस को नहीं देखते, वो फालतू 50 वीडियो देख लेंगे। एमपीपीएससी के ऊपर आपको 50 वीडियो मिल जाएंगे, यूपीएससी के ऊपर आपको 50 वीडियो फालतू फालतू मिल जाएंगे, लेकिन जो काम की वीडियोस है ना उनको तो अब पूरा तो कोई नहीं देखता।
पूरा तो कोई नहीं देखता, इसीलिए वो बहुत पीछे रह जाते हैं। ये वीडियोस मैं आपको गारंटी देता हूं, मैं जितने भी आपके लिए वीडियोस बनाऊंगा, या तो मैं आपको पूरा के पूरा सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, कोई कोई उसमें टॉपिक पढ़ाऊंगा, या फिर मैं आपको स्ट्रेटेजी वीडियो ऐसा बताऊंगा जिससे आपका इजीली फाइव टू सिक्स डेज बचे बचे। दैट्स माय गारंटी. जैसे नोट मेकिंग वाला आपने वीडियो देखा होगा, आई आई होप सो, अगर नहीं देखा तो उसे जाके देखिए, आपको मजा आ जाएगा उस वीडियो को देख के, कैसे थिंक करते हैं उसमें सारी चीजें बताई गई हैं। Okay, what is Patiala community. अब पटियाला कम्युनिटी का आप, आप, आपको बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए, ठीक है। तो इससे पता चल रहा है कि हम अलग अलग जो कम्युनिटीज होती हैं उनके बारे में पढ़ना चाहिए। अब जब पटियाला कम्युनिटी पढ़ोगे तो इनकी ग्रोथ, ये डिप्राइव्ड है या नहीं, ये सारी चीजें पढ़ोगे तो इससे आप इजीली जो कम्युनिटी डेवलपमेंट वाला है ना, इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हो। यहां से ऐसे लिंक बनाना है आपको कि लिंकेज कैसे करते हैं, ठीक है। हाँ, व्हाई डज इम्यूनोडिफिशिएंसी अकर। अब इम्यूनोडिफिशिएंसी कैसे होती है, ये साइंस का क्वेश्चन है, साइंस एंड टेक का क्वेश्चन, हेल्थ का क्वेश्चन है। ओके, वहां पे आप इसको पढ़ोगे ही पढ़ोगे, ठीक है। जब मैं साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस को एनालाइज करूंगा तो उसमें सारी चीजें बता दूंगा। What are the main component green revolution of green. तो ग्रीन रिवॉल्यूशन देखो बहुत ईजी टॉपिक है, हर कोई पढ़ता है, तो इसके बारे में मैं ज्यादा डिस्कस करूंगा नहीं। इसमें अगर स्टेक होल्डर अप्रोच लगानी है तो कौन कौन होता है स्टेक होल्डर में, एक तो गवर्नमेंट होगी, ठीक है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज होंगी होंगी देखो इसमें चेन और स्टेक होल्डर दोनों लग जाती हैं, और सेकंड होगा फार्मर। अब फार्मर पे, और एक होगा देखो इसमें एनवायरमेंट, और एनवायरमेंट के अंदर सॉइल, फॉरेस्ट, ओके, एक होगा लोकल मार्केट, कि आप लोकल मार्केट में सामान बेच सकते हो या नहीं बेच सकते। देखो अब यहां पे मैंने ये मैंने ये कोई पढ़ के नहीं बता रहा आपको कहीं से कि मैंने पहले से लिख के रखा है, मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूं कि गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट की पॉलिसी, गवर्नमेंट पॉलिसी बनाती है, ग्रीन रिवॉल्यूशन के लिए बहुत पॉलिसी बनाई। अब उनका पॉलिसीज का देखो कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट भी होता है, कभी कभी नेगेटिव भी हो जाता है, ठीक है। लोकल मार्केट, भाई रिवॉल्यूशन तभी तो आएगा जब इंसान जो जो फार्मर जो फसल उगा रहा है, फार्मर, ठीक है, वो जो क्रॉप अपनी उगा रहा है उसकी अच्छी उसके दाम मिले, जो एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ठीक है, वहीं से तो ये चलन चलना स्टार्ट हुआ था। एमएसपी को यहीं से जो ग्रीन रिवॉल्यूशन के बाद ही बहुत ज्यादा स्ट्रांग होल्ड मिला था। ओके, तो <clears throat> बाकी इन्वायरमेंट, आप कहोगे सर इन्वायरमेंट पे कैसे इफेक्ट पड़ेगा, तो आपको इंडिया में देखा होगा कि यूरिया जो फर्टिलाइजर्स हैं उनका बहुत ज्यादा यूज हुआ, हुआ कि नहीं, तो उससे सॉइल की जो क्वालिटी थी वो डिग्रेड हुई है। अब हेल्थ भी एक इसमें अप्रोच आ जाएगा, जब सॉइल की क्वालिटी डिग्रेड हुई है, फर्टिलाइजर ज्यादा यूज हुए हैं, तो ग्रीन रिवॉल्यूशन की वजह से कहीं ना कहीं अब जाके उसका हमें इंपैक्ट दिख रहा है कि हेल्थ के ऊपर भी बहुत गलत इंपैक्ट आ रहा है। क्यों? क्योंकि ग्रीन रिवॉल्यूशन से इंसान कमर्शियली चला गया, क्या क्रॉप जो कमर्शियल क्रॉप्स वगैरह हैं उनमें ज़्यादा चला गया, या जो आ, खाने के गेहूं वगैरह भी उगा रहा है वो भी कमर्शियली उगाना चाह रहा है, मतलब जल्दी से जल्दी वो बड़े हो जाएं, ठीक है। ऐसे ऐसे हमने सीड इंट्रोड्यूस किए गवर्नमेंट पॉलिसी के थ्रू, ऐसे सीड साइज जल्दी ग्रो करें, उनको कम पानी चाहिए हो, ठीक है, एरिड एरिया में भी वो ग्रो कर सकें। तो ये सब क्या है, अब बताओ, मैंने ये बिना पढ़े मैं ग्रीन रिवॉल्यूशन के बारे में कोई भी चीज लिख सकता हूँ, कोई भी चीज, Got my point? और कुछ जो इसके बारे में फैक्चुअल जानकारी है वो लगभग पढ़ते ही हैं कि किसी ने ग्रीन रिवॉल्यूशन की इंडिया के अंदर शुरुआत की, कब ये शुरुआत हुआ, ओके, क्या कंडीशन थी, बैकग्राउंड क्या था शुरुआत होने का, क्यों जरूरत पड़ गई थी इंडिया को, हम्म, <clears throat> क्योंकि खाना ही नहीं मिल रहा था, सिंपल सी बात है, तभी तो ग्रीन रिवॉल्यूशन लगाएंगे। हाँ, पहली बात तो आपको यही पता होना चाहिए ग्रीन रिवॉल्यूशन, व्हाइट रिवॉल्यूशन, ठीक है, सिल्वर रिवॉल्यूशन, ये होते क्या हैं। अगर यही नहीं पता तो भैया फिर तो जय श्री महाकाल, क्यों पेपर देने गए हो। What is included in the non tax revenue receipt. अब यहां पर भी देखो Generally ये चीज पढ़ते हैं कि tax revenue receipt, non tax revenue receipt ये क्या होती है, ठीक है, कैपिटल अकाउंट और वो सब इन, इन चीजों में आता है। तो नॉन टैक्स ऐसी जिन पर टैक्स नहीं लगता, रेवेन्यू जिनसे आ, और रिसेप्ट मतलब रेवेन्यू मिल रहा है गवर्नमेंट को, रेवेन्यू का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को मिल रहा है, ठीक है, वहां से उसकी कमाई हो रही है ऐसी जगह से जिनके ऊपर वो टैक्स। एक तो देखो होता है कि आपने इनकम कमाई, ठीक है, उसके ऊपर गवर्नमेंट ने टैक्स ले लिया कि लाओ भैया इसमें से दस परसेंट निकाल के हमें दे दो, ये हमारा टैक्स हो गया। सेकंड, आपने कोई आइटम खरीदा, ठीक है, आपने कोई भी आइटम खरीदा, आपने मैगी खरीदी, आपको मैगी पे मान लो कि आजकल I think forty rupees की है ना मैगी, तो दस रुपए की मैगी बनी, बना के दी जो फैक्टर कॉस्ट है, और उसके बाद चार रुपए क्या ले लिया, चार रुपए ले लिया उसने सरकार ने कि लाओ ये हमारा टैक्स हो गया चार रुपए, या जो भी इस पर जीएसटी लगेगा जो अठारह परसेंट या जितना भी परसेंट होता होगा, ठीक है, वो इस पर टैक्स लग जाएगा। अब ये तो टैक्सेबल हो गई, टैक्सेबल इनकम ऑफ गवर्नमेंट। अब मान लो रेलवे में गवर्नमेंट का हिस्सा है, ठीक है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड में गवर्नमेंट का हिस्सा है, यहां से जो प्रॉफिट आया उसमें गवर्नमेंट भी एक शेयर होल्डर है, तो ये कोई टैक्स थोड़ी लगाया उन्होंने किसी के ऊपर, तो यहां से जो कमाई हुई, रेलवे से जो कमाई हुई, ठीक है, वो क्या कहलाएगी, वो नॉन टैक्स रेवेन्यू रिसिप्ट मिलेगी। ये अगर मैं आपको इकोनॉमी पढ़ा सका तो मैं और भी अच्छे से इनको समझाऊंगा। तो इस तरह से आप सोच सकते हो कि कौन सी ऐसी चीजें हैं जिन जो नॉन टैक्स रेवेन्यू रिसिप्ट है, नहीं आते हुए भी आप इसमें बहुत कुछ लिख सकते हो, ठीक है। What is the meaning of current account, full convertibility. अब देखो यहां पर भी ये तो थोड़ा इकोनॉमी का बहुत सिंपल टॉपिक है, आप पढ़ते हो इसको हंड्रेड वन परसेंट पढ़ते हो कि करंट अकाउंट क्या होता है, कैपिटल अकाउंट होता है, ठीक है, किस अकाउंट में फुल कन्वर्टिबिलिटी है, किस अकाउंट पे लिमिटेड कन्वर्टिबिलिटी है या हाफ कन्वर्टिबिलिटी भी लिख सकते हैं, ओके, ये सारी चीजें। तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, इसमें स्टेक होल्डर अप्रोच वगैरह कुछ लगाने की जरूरत नहीं है, ये आप पढ़ते ही पढ़ते हो Generally. अगर आपको टीचर नहीं पढ़ा रहा तो भैया फिर तो समझ लो कि आप गलत टीचर से पढ़ रहे हो। What is the scenario of cooperative banks in Madhya Pradesh. अब कोऑपरेटिव बैंक्स पहले क्या होती हैं, ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए। फिर उनके, उनको कौन रेगुलेट करता है, ठीक है, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। किस फील्ड में ये ऑपरेट करता है, जो कोऑपरेटिव बैंक्स हैं वो किस लिए ऑपरेट होती हैं, किस लिए, क्या उनके ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, किन किन को वो लोन दे सकती हैं, ये सारी चीजें। अब उनके मध्य प्रदेश में क्या सिनेरियो है, आपको कोऑपरेटिव बैंक्स के बारे में पता होगा तो आप मध्य प्रदेश के बारे में इजीली लिख सकते हैं, ठीक है। तो बैंक्स वाले चैप्टर में ये सारी चीजें हम cooperative bank, schedule bank, commercial bank, ये सारी चीजें बैंक्स पढ़ते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। What is the first stage of elementary education. अब एलिमेंट्री एजुकेशन का फर्स्ट स्टेप क्या है, ठीक है। एक बात याद रखो, आप नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है ना जो नई वाली, वो पढ़ के ही पढ़ के जाओ, उसके ऊपर क्वेश्चन आ रहे हैं। अगर आपने उसके ऊपर क्वेश्चन पढ़ लिख लिया कर लिया ना, तो अगर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से क्वेश्चन आ गया तब आप इजीली सॉल्व कर, कर सकते हो, ठीक है। एलिमेंट्री एजुकेशन मतलब एजुकेशन से, एजुकेशन के जो भी फेसेट्स होते हैं, फेसेट्स का मतलब अलग अलग जो डायमेंशन होते हैं, सबके बारे में उसको आपको वहां पे मिल जाएगा, ठीक है। कि एलिमेंट्री एजुकेशन, हायर एजुकेशन, तो ये सारी एजुकेशन आपको वहां नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से आपको इजीली ग्रेस्प कर लोगे। तो नेशनल एजुकेशन आप अलग से लिख लो कि ये मुझे पढ़नी है अच्छे से, वैसे सिलेबस में आई थिंक गिवन है ये। Okay, write the three stage of disability according to World Health Organization. अब ये थोड़ा सा देखो फैक्चुअल होगा कि जो डिसेबिलिटी होती है, निशक्तता होती है, ठीक है, उसके तीन चरण क्या है, तो ये थोड़ा सा फैक्चुअल क्वेश्चन मैं मानता हूँ, ठीक है। वैसे भी नहीं पता हो तब भी यार इसमें तो लिख सकते हैं कि टांग टूटी है कि हाथ टूटा है, डिसेबिलिटी के क्या है, मतलब आपकी माइंड थोड़ा सा वीक हो, मैं जो लिखता, ठीक है, मैं अभी तुरंत सोच के आपको बता रहा हूं, क्योंकि वहां पे सोचने के लिए आपको ऐसा नहीं है कि आपको दस बीस सेकंड मिले। जो लोग बताते हैं ना कि इस क्वेश्चन को आप इतने मिनट में कर लो, उस, उस मान लो कोई क्वेश्चन आपको पांच मिनट के अंदर लिखना है, कोई ये नहीं बताता कि इस पांच मिनट से तीस सेकंड तो आपको सोचना होता है, साढ़े चार मिनट का क्वेश्चन होगा ये। इस तरह से आपको अप्रोच करना होता है। मैं बताऊंगा जब आंसर राइटिंग की टेक्निक्स होंगी ना आपकी, तो आपको बहुत डिटेल में बताऊंगा कि किस तरह से टाइम को मैनेज करना होता है उसमें। अभी आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, आपको अगर किसी की आंसर राइटिंग इसकी लिखनी भी है तो take your time, easily take your time, अच्छे से इसका मॉडल आंसर लिखो, आप इसका प्रॉपर एक लाइन का इंट्रो लिखो क्योंकि छोटा क्वेश्चन है, ठीक है, एक, एक लाइन का कंक्लूजन इसका सोचो, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का और बॉडी लिखो इसकी, वो सारी चीजें, ठीक है। आराम से इस क्वेश्चन को आप आधे घंटे में कीजिए, कोई टेंशन नहीं, अभी आपके पास टाइम है इतना, ठीक है। जब आप वो करोगे, मैं आंसर राइटिंग टेक्निक्स में बताऊंगा, जब आप और वो आंसर राइटिंग भी करोगे उसके लिए टेस्ट पेपर दोगे तब भी आपके लिए तब आपको टाइम मैनेज करना है। अभी आपको टाइम मैनेज करने की नहीं सोचना है, आपको आंसर लिखने की सोचना है, कैसे भी करके मैं अपना पूरा आंसर लिख सकूं, चाहे देख के लिखो, कोई दिक्कत की बात नहीं। It is simple to measure the civilization but not culture. Explain. It is simple to measure civilization को मेजर करना आसान है, कल्चर को मेजर करना इजी नहीं है। तो आपको अगर सिविलाइजेशन और कल्चर की डेफिनेशन पता है ना, सोसाइटी में आप पढ़ते हो, तो आप इन दोनों के बारे में आप कुछ भी अच्छे से प्रॉपर लिख सकते हो, इनके डिफ्रेंशिएशन लिखना है एक तरह से, ठीक है, उसी में मेजर का आ जाता है। जब डिफ्रेंशिएशन आप पढ़ते हो ना तो उसमें मेजर, मेजरमेंट आ जाता है। व्हाट इज नाबार्ड, और आपको नाबार्ड के बारे में पता होना चाहिए। How do useful for villagers, villagers के लिए कैसे ये हेल्पफुल है, ठीक है, ये पढ़ते ही पढ़ते हैं। मैं इन चीजों के बारे में नहीं बता रहा, मैं उन क्वेश्चनों को बताने की कोशिश करूंगा जो कि आपको नहीं पता या जो किसी किताब, किताब से आप सॉल्व नहीं कर पाते। अब नाबार्ड वगैरह इजीली किताब से सॉल्व हो जाते हो, ठीक है। पुरुष नसबंदी, वैसेक्टोटमी, वैसेक्टोमी, ठीक है। एक्सप्लेन सर्जिकल प्रोसीजर क्या होगा इसका, तो ये थोड़ा आपका टेक्निकल क्वेश्चन है, ठीक है, साइंस एंड टेक का क्वेश्चन है। एक्सप्लेन द गोल गधेड़ो मैरिज कस्टम इन भील ट्राइब, ये तो आप प्री के लिए भी पढ़ते हो, ये गोल गधेड़ो मैरिज, तो इसके कस्टम्स को एक्सप्लेन करना है थोड़ा सा, तो वो आप देख लो यहाँ पे। हम्म, बाकी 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 हाँ ठीक है, ये अब देखो ये बड़े क्वेश्चन है, एनालिटिकल क्वेश्चन जो जाते हैं ना। अब इसमें देखो Explain the possible impacts of Indian agriculture through World Trade Organization. अब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के क्या फंक्शंस है क्या नहीं है, ये आपका पूरा फैक्चुअल है, ठीक है। एग्रीकल्चर आपका पूरा फैक्चुअल है। अब इन दोनों को इन्होंने मिला दिया है, तो अब सिंपल सी बात है, यहां ट्रेड की बात हो रही है, एग्रीकल्चर की बात हो रही है, तो एग्रीकल्चर के ट्रेड की बात हो रही है, ओके, एग्रीकल्चर के ट्रेड की बात हो रही है। अब जब यहां पर स्टेक होल्डर अप्रोच लगाओगे, यहां पर दो तरह के अप्रोच लगाते हो आप, एक तो डब्ल्यूटीओ के क्या क्या इंपैक्ट है इंडियन एग्रीकल्चर के ऊपर, तो यहां पे देखो एक फार्मर रहेगा, फार्मर अपनी क्रॉप ग्रो करेगा, फसल उगाएगा, फसल को आ, या तो वो वहीं पर लोकल मार्केट में बेच देगा, ठीक है, तो अब डब्ल्यूटीओ को ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। और सेकंड मार्केट, अब मार्केट के ऊपर एक्सपोर्ट कर सकता है, वो क्या कर सकता है, वो एक्सपोर्ट मतलब विदेश भेज देगा। मैं सोचने का तरीका बता रहा हूं यहाँ पे, अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आता है, आपको डब्ल्यूटीओ के बारे में पता होगा, एग्रीकल्चर के बारे में पता होगा। ओके, अब डब्ल्यूटीओ कैसे कैसे इंपैक्ट करेगा, फार्मर्स को कैसे इंपैक्ट करेगा, क्रॉप को कैसे इंपैक्ट करेगा, एक्सपोर्ट को कैसे इंपैक्ट करेगा, ठीक है, ये चीज आपको अब सोचनी है। ये तो हो गया देखो आपका चेन अप्रोच कि फार्मर फार्मर ने क्रॉप उगाई, क्रॉप को मार्केट में लेने आ, लेके गया, एक बीच में ट्रांसपोर्टेशन यहाँ पे और आता है, लेकिन उसकी यहाँ पे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में हमें आ, इसमें जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, कि वो आ, जो ट्रांसपोर्ट करता है ना एक से दूसरी जगह पे, तो वो भी एक इसमें डायमेंशन जुड़ जाता है। अब फार्मर्स को किस तरह से इंपैक्ट करेगा, फार्मर को कौन इंपैक्ट करता है, पॉलिसीज। कौन इंपैक्ट करता है, गवर्नमेंट पॉलिसीज। अब पॉलिसी को कौन बनाता है, गवर्नमेंट। अब गवर्नमेंट की पॉलिसीज को कौन इंपैक्ट करता है, जो ग्लोबल पॉलिसीज जो होती हैं, ग्लोबल पॉलिसीज, ठीक है, वो इंपैक्ट करती हैं। जो ग्लोबल में मतलब पूरे जो दुनिया में चल रही हैं कुछ पॉलिसीज, तो गवर्नमेंट सोच समझ की तो पॉलिसी बनाएगी कि हम, हम जब एक्सपोर्ट करें तब भी दिक्कत ना आए। अब ग्लोबल पॉलिसीज को कौन इंपैक्ट करेगा, ठीक है, कि कैसे एक देश से दूसरे देश में अगर हमारा ट्रेड हो रहा है तो इसको डब्ल्यूटीओ देखता है, देखता है कि नहीं, और इसी के अकॉर्डिंगली डब्ल्यूटीओ कुछ नियम बनाता है, कुछ पॉलिसीज बनाता है। अब डब्ल्यूटीओ बोलता है कि आपको सब्सिडी नहीं देनी है, फार्मर्स को क्या करना है, सब्सिडी नहीं देनी है। अब सब्सिडी नहीं देनी है तो फार्मर पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा इसका, ये आपको सोचना ही सोचना है, ठीक है। एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट करेगा तो एक्सपोर्ट के कुछ नियम होते हैं कि आप कोई भी मतलब क्या बोलते हैं, आप इतनी कम रेट में किसी देश में नहीं बेच सकते हैं कि वहां की अर्थव्यवस्था डगमगा जाए, ठीक है। ये आप जब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ते हो ना, डब्ल्यूटीओ के बारे में, तब आपको ये सारी जानकारियां मिलती ही मिलती हैं, ठीक है, जो मैं आपको ये नियम कायदे बता रहा हूं कि कैसे ये करेंगे। और ऐसे ही एक्सपोर्ट का क्या मैंने इकोनॉमी को कैसे आप डंपिंग नहीं कर सकते, ठीक है, एंटी डंपिंग लॉस होते हैं कि आपके पास बहुत सारा कोई मटेरियल बच गया है जो आपके आ, आपकी जो मार्केट है वो कंज्यूम नहीं कर पा रही है, तो क्या करेंगे आप सस्ते दामों में दूसरी इकोनॉमी में उस चीज को बेच देंगे, ठीक है। मान लो हमने बांग्लादेश भेज दिया, ऐसा आइटम श्रीलंका भेज दिया जो हमारी इकोनॉमी कंज्यूम नहीं कर पा रही है, तो उसको डंपिंग कहेंगे, तो जिसकी वजह से वहां की रेट डाउन हो जाएंगी और वहां के जो लोग हैं उनको वो सफर करेंगे इससे, ठीक है। इसके कुछ नियम होते हैं। तो अब यही सारी चीजें जो मैं आपको बता रहा हूँ प्रोडक्ट के ऊपर, यही एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड हो जाता है। जैसे मैंने आपको सब्सिडी के बारे में बताया, ठीक है, और इनका वो आप जब पढ़ोगे ना तो ग्रीन बॉक्स, ठीक है, ब्लू बॉक्स, एम्बर बॉक्स, ये ये तीन तीन चीजें, दो तीन ग्रीन बॉक्स, ब्लू बॉक्स, ये सारी चीजें आप पढ़ोगे डब्ल्यूटीओ में। तो ये एग्रीकल्चर के ऊपर ही रहती हैं कि किस किस प्रोडक्ट पे आपको सब्सिडी देनी चाहिए, किस पे नहीं देनी चाहिए, सब्सिडी है तो उसको कब तक आपको खत्म करना है, डेवलप्ड कंट्रीज के लिए क्या इसका इंपैक्ट है, डेवलपिंग कंट्रीज के लिए क्या इसका इंपैक्ट है, ठीक है। डेवलपिंग कंट्री तो अपनी इंडिया तो डेवलपिंग कंट्रीज में आती है ना, तो इसलिए इंडिया को मजबूरी में सब्सिडी देनी ही देनी पड़ती है, लेकिन सब्सिडी डब्ल्यूटीओ की तरफ से मना है कि भाई आपको नहीं करना, तो क्या इंपैक्ट पड़ेंगे, ये सारी चीजें यहाँ पे पॉसिबल इंपैक्ट में आ सकते हैं। इजीली आप कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। कैसे सोचना है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, तो यही आपको देखना है। मैं हर क्वेश्चन के लिए नहीं बताऊंगा, लेकिन थिंकिंग आपको बहुत सारे क्वेश्चंस के बारे में बता दूंगा। Explain the make in India initiative government of India. अब मेक इन इंडिया के बारे में आप जनरली पढ़ते ही पढ़ते हो, ठीक है, जो शेर बना रहता है ना। अब इसके initiatives, explain the make in India initiative. अब गवर्नमेंट ने इसके लिए क्या क्या पॉलिसीज बनाई है, तो अब आपको पता चल गया गवर्नमेंट की पॉलिसीज हमें पढ़नी है। अब गवर्नमेंट की पॉलिसीज आप अलग अलग सेक्टर में पढ़ना, ठीक है, जो स्कीम्स हैं, पॉलिसीज हैं, जैसे कि एजुकेशन के लिए क्या पॉलिसी बनाई है उसने, ठीक है, सोशल वेलफेयर के लिए क्या पॉलिसी बनाई है। अब सोशल वेलफेयर में आपके पुअर आ जाते हैं, रिचेस रिच पर्सन के लिए क्या पॉलिसी बनाई है, तो जब रिच पर्सन के लिए पॉलिसी देखोगे तो वो इंपैक्ट करेंगे पुअर को, दैट्स वाई आपको ऐसे पढ़ना है, ठीक है। एजुकेशन हेल्थ के लिए क्या पॉलिसीज बनाई है, ठीक है। मेक इन इंडिया, अब मेक इन इंडिया क्या है, डेवलपमेंट की पॉलिसीज हैं कि देश को कैसे डेवलप करना है, ठीक है। आप कहोगे सर एजुकेशन और हेल्थ भी तो डेवलप करती है, लेकिन नहीं, वो डेवलपमेंट स्पेसिफिक जो पॉलिसीज है मैं उनकी बात करता हूँ, ठीक है, जो इंडिया को आगे प्रोग्रेस कराना है। अब ये जब आप पढ़ते हो ना विकसित भारत, विकसित भारत एट द रेट 2047 के 2047 तक हमें डेवलप्ड कंट्री बनाना है अपन को, अपने इंडिया को, तो वो सारी चीजें इसमें आ जाती हैं। तो इस तरह से आप इसमें मेक इन इंडिया में भी बहुत कुछ लिख सकते हो, ठीक है। मेक इन इंडिया किस किस को इफेक्ट करता है, ये सारी चीजें, पर ये नहीं है आपको यहाँ पे गवर्नमेंट के इनिशिएटिव लिखना है, तो थोड़ा बहुत तो इसके बारे में पढ़ना आपको पड़ेगा ही। Explain the working population in Madhya Pradesh on the basis. अब देखो यहाँ पे फिर से फिर से फिर से माय डियर फ्रेंड्स, फिर से क्लियर कट लिखा है सेंसस <laughs> 2011, तो आपको सेंसस 2011 बहुत अच्छे से पढ़ना है। अगले साल जब सेंसस हो जाएगा अपना, ठीक है, 2025 में वो है, तो जब 2026 वाले बच्चे पढ़ेंगे तो वो इस वाले सेंसस को अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि भर भर के क्वेश्चन आने वाले हैं। ओके, अब ये 2025 के लिए आई डोंट थिंक सो कि ये क्या बोलते हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, जो नया अपना सेंसस आएगा अपने लिए। अभी ये 2011 वाला ही अगले साल वाले बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। Explain the infrastructure facility for industries in Madhya Pradesh. अब एमपी में इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज क्या है, ये है पहली बात तो एमपी में <clears throat> देखो यहाँ पे नेगेटिव पॉजिटिव दोनों तरह से आपको सोचना पड़ेगा कि एमपी में इंडस्ट्री से ज्यादा फार्मर्स पे ध्यान दिया, दिया गया है हमेशा। मैंने जो मैंने जो चेक किया, मैं अपने एनालिटिकल से बता रहा हूँ, मैंने इसके बारे में पढ़ा नहीं है उतना एमपी के की इंडस्ट्रीज इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज एग्जैक्टली, मतलब ये मुझे पता है इंडस्ट्रीज क्या है, एमपी की इंडस्ट्रीज क्या है, ये हर कोई पढ़ता है, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज के बारे में पूछा गया है। तो आजकल नए नए कॉरिडोर्स बनाते हैं, ठीक है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाते हैं, उसको <clears throat> आप पूरे देश के साथ कनेक्टिविटी देते हैं, ठीक है, जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल वगैरह हैं, उस, उससे आप पूरे के पूरे इंडिया से कनेक्ट करते हो सारी चीजें। हो सकता है मेरे बहुत सारे वर्ड आपको नहीं समझ में आ रहे हो क्योंकि आपने अभी पढ़े नहीं होंगे, आप बिगनर होंगे, लेकिन डोंट वरी, जब आप पढ़ोगे ना तब आप इन चीजों को आपके सबकॉन्शियस माइंड अपने आप बता देगा, यार ये चीज तो वहां पे सर ने बताई थी, पेपर एनालिसिस में ये आया था जब हमने किया था तो। ओके, तो इस तरह से आप इनकी इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स है वो, अब जैसे मैं अगर इसमें एग्जांपल लिखता ना तो <clears throat> एक मान लो मुझे मालनपुर के बारे में पता है कि ग्वालियर के पास एक जगह है मालनपुर, वहां पे जो इंडस्ट्रीज हैं, पहले मान लीजिए अगर वहां पे 20 इंडस्ट्रीज थी, अब वहां पे जाके 5 या 6 इंडस्ट्रीज बची हुई हैं। तो मैं इसका एक एग्जांपल लिखता कि इस किस तरह से गवर्नमेंट की पॉलिसी इफेक्ट कर रही है कि यहाँ पे इंडस्ट्रीज उठ नहीं पा रही हैं अच्छे से, और किसी एक ऐसी जगह का एग्जाम्पल देता जहां पे इंडस्ट्रीज उठ रही हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज के लिए क्या इंपॉर्टेंट है कि वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर बने, जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है वो बने एमपी के अंदर, तभी तो उनको लाइट, पानी, बिजली अच्छे से मिलेगा। भाई इंडस्ट्री आप खोल रहे हो, आपको 24 आवर लाइट और पानी की जरूरत पड़ेगी। तो ये इस किस तरह की फैसिलिटीज एमपी एमपी गवर्नमेंट दे रही है, ये सारी चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट हैं। ओके, और आप कंपेयर भी कर सकते हो गुजरात से कि गुजरात में सबसे ज्यादा इंडस्ट्रीज आ रही हैं, महाराष्ट्र में बहुत आती हैं, साउथ में भी बहुत आती हैं, ठीक है, कोस्टल एरियाज में बहुत आती हैं, क्योंकि वहां पे शिपमेंट ईजी हो जाता है। और हमारा एमपी क्या है, हमारा एमपी लैंड लॉक्ड स्टेट है। लैंड लॉक्ड, लैंड लॉक्ड का मतलब है कि जो ऐसा स्टेट जो चारों तरफ से लैंड से घिरा हुआ है, ना कि पानी से, ठीक है। तो इसके भी क्या चैलेंजेस हैं, इसके लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, किस तरह की रोड कनेक्टिविटी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है अपनी एमपी के लिए। इस तरह से आपको सोचना है। Explain the challenges of vocational education in India. Vocational education, ठीक है, भारत में व्यावसायिक शिक्षा की चुनौतियां, भाई कंप्लीटली स्टेक होल्डर अप्रोच यहां पे लगा सकते हो कि शिक्षा पहले तो वोकेशनल एजुकेशन किसको चाहिए, किसको चाहिए, हम लोगों को, ह्यूमन। अब ह्यूमन में भी कौन से लोगों को चाहिए, जो अनस्किल्ड है, ठीक है, या फिर जो थोड़े स्किल्ड है, स्किल्ड मतलब जो पढ़ चुके हैं लेकिन वो किसी एक स्किल में महारत हासिल नहीं करते हैं, कोई उनको अलग से भी स्किल सीखनी है उनके लिए, ठीक है, उनकी फैमिली पे इस पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, ठीक है, हमारे आ, हमारे देश की एजुकेशन जो आ, क्या बोलते हैं एजुकेशन सिस्टम क्या, एजुकेशन कैसी है, उसमें इसको किस तरह से इंक्लूड कर सकते हैं वोकेशनल एजुकेशन को, ठीक है, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है ना उसमें इसका दिया हुआ है, ओके। और आ, क्या बोलते हैं इस, इसकी वजह से जो ह्यूमन की फैमिली है उस पर कैसे इंपैक्ट करेगा और अपने इंडिया की ग्रोथ में ये कैसे फायदा करेगा ये वोकेशनल एजुकेशन। आजकल गवर्नमेंट फोकस क्या कर रही है कि हम सभी लोगों को गवर्नमेंट जॉब ना देते हुए, जो आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं वो ना देते हुए, हम उनको ऐसी स्किल्स दें ताकि वो अपना स्टार्टअप्स ओपन कर सकें, अपना स्टार्टअप ओपन कर सकें, ठीक है। ये सारी चीजें आप इसमें ऐसे लिख सकते हो। और फिर what is the main problem of the elderly people in India, अब इंडिया के अंदर जो एल्डरली पीपल हैं उनकी क्या प्रॉब्लम्स हैं, ओके, यहाँ पे हमें इसके बारे में जानना है कंप्लीटली। देखो इसमें डायमेंशंस भी, डायमेंशंस के थ्रू भी कर सकते हो, स्टेक होल्डर अप्रोच के थ्रू भी कर सकते हो आप इसको। अब कैसे आप करोगे, ठीक है, what is the main problem of elderly people. अब एल्डरली पीपल मतलब जो लोग 60 की एज से ऊपर हो गए, ठीक है। अब सोचोगे आप कि अच्छा ठीक है 60 की एज से ऊपर हो गए तो 60 की एज में इंसान करता क्या है, इंसान लेता है रिटायरमेंट, इंसान लेता है रिटायरमेंट। अब यहां पे आपने इतना सोच लिया कि रिटायर हो गया मतलब बंदा खाली हो गया। अब बंदा खाली हो गया तो वो किस पर डिपेंडेंट होगा, वो फैमिली पर डिपेंडेंट होगा। ये चेन रिएक्शन मैं आपको बता रहा हूं, इसमें स्टेक होल्डर चेन दोनों आ जाती है, ठीक है। अब फैमिली पर डिपेंडेंट होगा, अब फैमिली पर डिपेंडेंट होगा, ठीक है, गवर्नमेंट पर डिपेंडेंट होगा, गवर्नमेंट देती है ना उसे, उसने जो कमाया है उसको जो पीएफ बीएफ है हो सकता है उस पर डिपेंड हो, ठीक है, गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसीज पर डिपेंड हो, फैमिली पर डिपेंड हो, फैमिली वालों ने निकाल दिया तो वृद्धाश्रम पर डिपेंड हो, ठीक है, ऐसा भी तो है आजकल तो ये बहुत पॉपुलर है भाई, आप लोग अपने माँ बाप को इजीली निकाल देते हो, पढ़ लिख के एमपीपीएससी कर लिया, तहसीलदार बन गए आप, डिप्टी कलेक्टर बन गए, और माँ बाप के अरे जाओ यार अपनी बीवी बच्चों को रखेंगे। अब मैं वैसे वर्ड्स बोलना नहीं चाह रहा <laughs> चलो ठीक है, रिटायर रिटायर हो गए। अब यहाँ से इनकी प्रॉब्लम शुरू होती है भाई, यहाँ से इनकी प्रॉब्लम एल्डरली पीपल की शुरू हो, होती है कि वोटिंग में भी आपने देखा होगा, बहुत प्यारा एग्जाम्पल इस बार का मैं बताता हूं आपको कि आ, क्या किया है अपनी जो इलेक्शन कमीशन ने, ठीक है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने, कि जो वोट डालने नहीं डाल सकते वो वैलेट पेपर से वोट डाल सकते हैं, बैलेट से, ठीक है, पोस्टल वैलेट बोलते हैं आई थिंक इसको, पोस्टल वैलेट बोलते हैं, ओके, कि वो घर बैठे ही वोट डाल सकते हैं। ये उनके लिए फैसिलिटी एल्डरली पीपल की उन्होंने सॉल्व की है। मतलब एल्डरली पीपल ऐसे लोग हैं जो वोट कर सकते हैं, ये सोचो कर सकते हैं ना। अब वोट करने वो जा नहीं सकते, क्यों? क्योंकि हेल्थ डेटरिएट कर रही है उनकी। अब हेल्थ डेटरिएट कर रही है तो वो क्या, तो ईसीआई ने उनके लिए बहुत बड़ी प्यारी स्कीम निकाली। ये आप इसमें कोट कर सकते हो एक एग्जाम्पल, तो आपको एग्जाम्पल ये बता रहा हूँ कि किस तरह से ये वर्क करते हैं, आप, आपको एग्जाम्पल कैसे कैसे कोट करने हैं। अगर आप ऐसे एग्जाम्पल कोट करोगे ना तो एग्जामिनर को लगेगा कि यार बंदे ने ठीक है रिसेंट के करंट की चीजें लिखी हैं इसमें, तब आप कहते हो करंट अफेयर कैसे यूज होता है, जबकि एक भी करंट अफेयर का क्वेश्चन नहीं है अभी तक, तभी करंट अफेयर कैसे यूज किया है मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, ठीक है। इनकी हेल्थ डेटोरेट करती है तो हेल्थ स्कीम्स गवर्नमेंट की क्या है यहाँ पे आ जाती है, ओके। इनकी सोचने की क्षमता कम हो जाती है धीरे धीरे जाके, तभी तो फैमिली पर डिपेंड होते हैं। अब फैमिली पर डिपेंड है तो फैमिली पे जो कमाने वाले कम हो जाएंगे और जो कमाने वाला है उस पर पालने वालों की रेस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा बढ़ जाएगी। इस एंगल से भी आप इसको सोच सकते हो, सोसाइटी के एंगल से। हम्म, आपको सोचना ही सोचना है। अब आपने और देखा होगा कि आजकल गवर्नमेंट के जो वो हैं ऑफिसेज, वहां पर रैंप बनाए जाते हैं ताकि जो फिजिकली हैंडीकैप्ड पीपल हैं या जो थोड़े अनफिट पीपल हैं वो उस पर चढ़ सकें रैंप पे, या उनको व्हील चेयर पे ऊपर ले जाए जा सके, सीढ़ियां ना चढ़नी पड़े उन्हें। ये सारे किसके फायदे हैं? एल्डरली पीपल के लोगों के लिए ही तो हैं।
ठीक है, इनकी पेंशन चलती है, स्कीम चलती है बहुत सारी गवर्नमेंट की तरफ से, तो ये सारी चीजें। Explain the status of women reservation in Panchayati Raj, Panchayati Raj system completely. भाई आप बहुत डिटेल में पढ़ते हो कि status of women reservation Panchayati Raj system में सबसे पहले इन्हीं में तो स्टार्ट हुआ था, ठीक है, स्टार्ट मतलब पंचायती राज जो और म्यूनसिपल वगैरह जो seventy third and seventy fourth constitution amendment act है ना, पॉलिटी में आप पढ़ते हो, तो वहां से आप इस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हो। व्हाट इज एक्सोगैमी क्या है, ठीक है, बहिर्विवाह क्या है, एक्सप्लेन द गोत्र एक्सोगैमी, ये आप हिस्ट्री में भी थोड़ा सा पढ़ते हो, सोसाइटी में भी पढ़ते हो। सोसाइटी में तो जो मैरिजेस होता है ना, मैरिजेस वाला सेक्शन पढ़ते हो, तो उसमें आप डिटेल में इस चीज को पढ़ोगे, ठीक है। Discuss the important measures of population control. अब पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए इंपॉर्टेंट मेजर्स क्या क्या हो सकते हैं, ठीक है। इसमें एक तो आप फर्टिलिटी रेट आपको पता होनी चाहिए कि फर्टिलिटी रेट इंडिया की क्या चल रही है, ये अकॉर्डिंगली 2.1 के अबाउट चल रही है, मतलब हर एक वुमेन अपने जीवन काल में 2.1 बच्चा पैदा करती है। आप सोचोगे सर 2.1 कैसे करती है, जब ये डिटेल में आप पढ़ोगे तब आप समझ पाओगे। गॉट माय पॉइंट, ठीक है। फर्टिलिटी रेट को इससे रिलेट करोगे आप, सेंसस से, सेंसस आपने अच्छे से पढ़ा है उसको रिलेट करोगे यहाँ पे, ठीक है। गवर्नमेंट पॉलिसीज को आप यहाँ पे रिलेट करोगे और लोगों की थिंकिंग को आप रिलेट करोगे। आ, इसमें हिंदू मुस्लिम वाला एंगल भी आप डाल सकते हो, कोई इशू नहीं आएगा यहाँ पे, इशू नहीं आएगा, ठीक है। कि कम्युनिटी बेस्ड कैसे आ, जो उनके खुद के वो होते हैं ना नियम, आ, जो लॉज होते हैं, पर्सनल लॉज जो होते हैं, वो किस तरह से पॉपुलेशन, पॉपुलेशन को इम्पैक्ट करते हैं, किस तरह से जो पॉपुलेशन मेजर्स होते हैं, जो गवर्नमेंट पॉलिसीज होती हैं, उनको किस तरह से इंपैक्ट करते हैं, ठीक है। और कई स्टेट्स ने ये पॉलिसी बनाई है कि अगर आपके दो से ज्यादा बच्चे हैं तो आपको गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलेगी, ठीक है, बच्चों को गवर्नमेंट जॉब अलाउ नहीं होगी, आपको बहुत सारे गवर्नमेंट की पॉलिसीज का फायदा नहीं मिलेगा। ये सारी चीजें आप इसमें लिख सकते हो। देखो बिना हमने इस चीज को पढ़े हम इसको सॉल्व कर सकते हैं easily. Avoidance and joking are opposite to each other in kinship custom. अब जब आप किनशिप पढ़ते हो सोसाइटी में तो वहां से आप इसको इजीली अवॉइडेंस एंड जोकिंग को रिलेट कर सकते हो। हम्म? चलिए अब ये तो हो गया 2022 का पेपर। अब आप कहोगे सर बहुत बड़ा जा रहा है वीडियो, तो अब अभी तक आप एक चीज तो समझ गए होंगे किस तरह से अप्रोच करना है। अब मैं जल्दी जल्दी क्वेश्चन को एक बार क्वेश्चंस को देख लेते हैं, ठीक है, ताकि आप अगर खुद से भी ना करें तो आपको पता तो हो ना कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं। अब जैसे कि देखो फार्मर्स के ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं, आप इसको याद रखिए। फार्मर्स के ऊपर और फार्मर्स की जो स्कीम्स हैं, स्कीम्स के ऊपर बहुत ज्यादा क्वेश्चन हैं, आपको हर स्कीम को पढ़ के जाना है अच्छे से, और जो नई स्कीम्स हैं उनको तो डेफिनेटली पढ़ के जाना है। और एमपी जो है ना अपना मध्य प्रदेश, वो तो भाई फार्मर्स के लिए ही तो है। शिवराज सिंह चौहान अभी कौन बन गए हैं, एग्रीकल्चर मिनिस्टर बन गए हैं कि नहीं? तो तब क्यों बनाया उनको? क्योंकि उन्होंने एमपी को एग्रीकल्चर में बहुत आगे पहुंचाया, तभी तो बनाया। तो अब ओपन मार्केट ऑपरेशंस क्या होते हैं, आरबीआई, आरबीआई के रिलेटेड जब आप पढ़ते हो ना बैंकिंग वाले में, तो open market operation RBI perform करता है, किस लिए करता है, वो सारी चीजें पढ़ते हो। सिंपल क्वेश्चन। एसडीआर, भाई आईएमएफ के अंदर एसडीआर आप पढ़ते ही पढ़ते हो, स्पेशल ड्राइंग राइट्स, ठीक है, ये इनकी एक तरह से करेंसी की तरह होती है, पर करेंसी नहीं होती है, ठीक है, कई सारी करेंसीज का मिश्रण होता है, तो वो आप चलो आईएमएफ पढ़ोगे तब आपको पता चलेगा। एक्सप्लेन चीफ मिनिस्टर, देखो फिर से chief minister farmer welfare scheme, तो अब इससे पता चल गया कि यार फार्मर्स की जो स्कीम्स है उनके ऊपर आपको अच्छा खासा ध्यान देना है, ये आपको थीम पता चल गया।
ठीक है। What are the main pulses crops of Madhya Pradesh, completely agriculture का क्वेश्चन है। Which spice crop are included in spice area extension scheme, completely factual question है, ठीक है। In which schedule the education as a subject is in the Indian constitution, education किस शेड्यूल के अंदर है, सेवन शेड्यूल है ना, जिसमें आपकी लिस्ट होती है, state list, union list, concurrent list. फिर इसको कब कंकरेंट लिस्ट में डाला गया एजुकेशन को, तो कंकरेंट लिस्ट का मतलब क्या होता है कि एजुकेशन के ऊपर आप स्टेट भी लॉ बना सकती है, यूनियन भी लॉ बना सकती है, सेंट्रल भी लॉ बना, सेंट्रल जो है वो भी लॉ बना सकती है। तो ये पॉलिटी का क्वेश्चन हुआ यहाँ पे, ठीक है। हु सेड, अब जो हमेशा मैं बोलता हूँ जब भी कोई बोलता है ना कि किसने कहा है भाई ये बता दो मुझे, तो मैं इन क्वेश्चनों को छोड़ता हूँ, मुझे तो पता ही नहीं है भाई, मैं कभी याद तक नहीं करता किसने क्या कहा है। हाँ मेन मेन तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ठीक है, साइमन गो बैक, ये सारे नारे, चलो ठीक है, ये तो थोड़ा सिंपल है, लेकिन ये तो मैं नहीं पढ़ता, ठीक है। Neither Hindu nor Hindu tradition discourage education among women, ठीक है। आपको अगर पढ़ा हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो जय श्री महाकाल। चलो three write three objectives of education, देखो मैंने बोला ना एजुकेशन के बारे में आपको पढ़ना ही पढ़ना है। इसके तीन ऑब्जेक्टिव क्या क्या हो सकते हैं भाई, ठीक है। देश के अब स्टेक होल्डर ढूंढो, अपना इंडिया मतलब अपना कंट्री हो गई, देश हो गया, ठीक है। फिर से ह्यूमन ये तो रहेगा ही रहेगा एजुकेशन से, एनवायरनमेंट की, एनवायरनमेंट को भी एजुकेशन में जोड़ सकते हो, कोई दिक्कत की बात, बात नहीं है। फैमिली को भी एजुकेशन में जोड़ सकते हो कि कैसे ग्रोथ करेगी, वुमेन भी एजुकेशन में जोड़ सकते हो, तो ये इसके ऑब्जेक्टिव लिख दो, ठीक है। ह्यूमन डेवलपमेंट, कंट्री डेवलपमेंट, इस तरह से कोई भी ऑब्जेक्टिव बना लो। आपको नहीं पता है तो वैसे आप नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पढ़ लोगे ना तो एजुकेशन के आपका कोई क्वेश्चन नहीं रुकने वाला। Who consider civilization as equal meaning to culture, किसने कंसीडर किया था भैया, फैक्चुअल है। इन विच बुक, फैक्चुअल है। Write four, write any four impact of Hindu dharma on Indian society, ये फैक्चुअल नहीं है, ये कंसेप्चुअल है। हिंदू धर्म के फोर कोई एनी फोर इंपैक्ट, क्या इंपैक्ट हुए इंडियन सोसाइटी के ऊपर, तो इसको थोड़ा वेस्ट, वेस्टर्न कल्चर है ना उससे रिलेट करके आप बहुत इजीली इसका सॉल्व कर सकते हो इस वाले क्वेश्चन को, कि उनका कल्चर कैसा है, हमारा कल्चर कैसा है, कैसे डिफरेंट है, उनका कल्चर भी अच्छा है, कभी नेगेटिव बातें नहीं लिखनी है आपको, ठीक है। और इंडिया का कल्चर भी अच्छा है, वो इसके बारे में तो आपको अच्छी अच्छी बातें लिखनी ही लिखनी पड़ेगी। क्या इंडियन सोसाइटी पर क्या उसका इम्पैक्ट हुआ है, ये कि ज़्यादातर लोग हिंदू धर्म को फॉलो करते हैं अपने इंडिया में, ठीक है। हिंदू धर्म के बारे में ही तो पूछा गया है, वैसे थोड़ा सा धार्मिक क्वेश्चन हो गया, जनरली इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में कम पूछा जाता है, लेकिन ठीक है चलो पूछ लिया कोई बात नहीं। आप इसके बारे में तो बतेरी चीजें लिख सकते हो, क्या क्या इंपैक्ट हुआ इंडियन सोसाइटी के ऊपर, ठीक है, उनके बच्चे किस तरह से पलते हैं इंडियन सोसाइटी में, तो बच्चों के ऊपर क्या इंपैक्ट हुआ, ठीक है। तभी तो बच्चे ही तो बड़े हो गए सोसाइटी बनाते हैं, एक बढ़िया बेहतर सोसाइटी क्या जो बेहतर लोग बनाते हैं, ओके। लोगों के ऊपर क्या इंपैक्ट हुआ, डेवलपमेंट के ऊपर हिंदू धर्म को कैसे, कैसे इंपैक्ट करता है, कभी नेगेटिव इंपैक्ट भी लिख सकते हो, ठीक है। जो ऐसे सती प्रथा वगैरह हुई थी हमारी, तो वो क्या थे, वो नेगेटिव इंपैक्ट थे, हम्म, है कि नहीं। तो ये सारी चीजें आपको सोचनी है। Write any five negative impact of population explosion, भाई इसमें तो पांच के आप पचास लिख सकते हो, ठीक है। जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो बढ़ता जा रहा है, डायमेंशन सोच लो क्या क्या डायमेंशन हो सकते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है तो अनएम्प्लॉयमेंट से क्या क्या बढ़ सकता है, पॉवर्टी, ठीक है, पॉवर्टी बढ़ सकती है, एक विशियस साइकिल बन जाती है। विशियस साइकिल जानते हो ना कि एक बार इंसान पुअर हुआ तो उस पर पैसा भी कम होगा तो वो इन्वेस्टमेंट भी कम करेगा, इन्वेस्टमेंट कम करेगा तो फिर से उस पर उस पर कम ही पैसा आएगा, और कम ही पैसा आएगा तो वो गरीब का गरीब ही रह जाए। तो ये विशियस साइकिल, तो इस तरह से ये साइकिल बनती है, ठीक है। तो ये आप कई सारे लिखते हो। मयारी क्या है, तो ये आपको फैक्चुअल हो गया, आपको वर्ड का मतलब पता है तो लिख दोगे, नहीं पता तो जैसे Mahakal. What is the goal of World Health Organization का गोल क्या है, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ का पढ़ते ही पढ़ते हो भैया। Discuss the role of foreign assistance in economic development of India. Foreign assistance कैसे, जैसे कि जो विदेशी बैंक हुई आपकी, ठीक है, वो जो I am F वगैरह हुई, ठीक है, और कौन सी होती है अपनी आसियान हुई, ठीक है, एनडीए हुई, नेशनल डेवलपमेंट बैंक हुई, हम्म, एशियन डेवलपमेंट बैंक हुई, तो ये सारी बैंक आ, कौन कौन से प्रोजेक्ट इन्होंने फंड किए इकोनॉमी, आप ये पढ़ते ही पढ़ते हो इनके बारे में, तो वो कैसे अपनी आ, इंडिया की डेवलपमेंट को हेल्प कर रहा है, ये सारी चीज़ें। Write the cause of regional imbalance in India, ठीक है, रीजनल इम्बेलेंस का कॉज क्या है, डाइवर्सिटी, भाई सिंपल सी बात है, रीजनल इम्बेलेंसेस क्षेत्रीय असंतुलन, ठीक है, कोई क्षेत्र बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहा है, कोई क्षेत्र कम कर रहा है, जैसे बिहार का एग्जाम्पल दे सकते हो, वहीं पे आप गुजरात का एग्जाम्पल दे सकते हो, ठीक है, किसी के पास जो कोस्टल एरिया है, कोस्टल लाइन है, ये कोई राज्य है तो यहाँ पे कोस्ट है, ये पानी है, तो यहाँ पे आपको फायदा मिल जाएगा कि भाई यहाँ पे आप इजीली एक्सपोर्ट कर सकते हो कोई चीज़, लेकिन लैंड लॉक्ड है तो आपको ये फायदा नहीं मिलेगा, तो ये रीजनल इम्बेलेंस ही तो हुए, ठीक है। Explain the main initiative taken by Madhya Pradesh government regarding women policy of Madhya Pradesh, तो वुमेन पॉलिसी ऑफ मध्य प्रदेश के बारे में पढ़ोगे, ठीक है, वुमेन्स के बारे में पढ़ोगे तो वुमेन्स की सारी पॉलिसीज आप पढ़ के जाइएगा। Discuss the major goal of universalisation of elementary education, देखो एलिमेंट्री एजुकेशन के ऊपर फिर से क्वेश्चन आया, तो आप पहले मैं बता चुका हूँ एलिमेंट्री एजुकेशन के बारे में, ठीक है माय डियर फ्रेंड्स। सोचो ये 2020 में आया, 2021 में फिर से आया था। <laughs> Discuss the various aspect of intervention mentioned in national policy of senior citizen, national policy senior citizen के एल्डरली पीपल जो अभी पढ़ा था, ठीक है, उनके बारे में 2011। Okay, clash of civilization society का question, explain the family court act, family court act आप थोड़ा सा उसमें पढ़ते हो पॉलिटी में और सोसाइटी में थोड़ा बहुत, ठीक है, तो ये दोनों से आप मिला के इस क्वेश्चन को इजीली लिख सकते हो। What is the sociology of health and health care, complete analytical question. What is malnutrition, अब माल न्यूट्रिशन क्या है, कुपोषण क्या है, ठीक है, साइंस में तो वैसे आप पढ़ते ही हो, साइंस एंड टेक में, हेल्थ में जो है टॉपिक उसमें आप पढ़ते ही पढ़ते हो, लेकिन इसके बारे में आप जनरल भी लिख सकते हो माल न्यूट्रिशन क्या है, ठीक है, what is malnutrition, factual question है, थोड़ा सा फैक्चुअल तो नहीं है मतलब, लेकिन आप लिख सकते हो कुछ भी अगर आपको नहीं भी पता है तो। व्हाट इज फाइनेंशियल इंक्लूजन, देखो अभी जब मैं फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात कर रहा था ना कि एक स्टेक होल्डर हम इसको ले सकते हैं जब भी किसी की ग्रोथ की बात हो, कि जब उसमें पैसा ही कम होगा तो वो क्या करेगा, तो फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए मैंने सेल्फ हेल्प ग्रुप भी बताया था आपको। Okay, what are its objective, या आप in this content discuss the role of Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana का क्या रोल है, या वैसे इकोनॉमी में बहुत अच्छे से पढ़ते हो इसके बारे में, अनएम्प्लॉयमेंट इकोनॉमी में बहुत अच्छे से पढ़ते हो, ठीक है, what are the main causes of unemployment in India, तो मैंने आपको अभी विशियस साइकिल बताई ना कि अनएम्प्लॉयमेंट होगा, फिर पॉवर्टी आएगी, पॉवर्टी आएगी तो कम पैसा होगा, कम पैसा होगा तो कम वेज मिलेगा, कम इन्वेस्टमेंट होगी और फिर से अनएम्प्लॉयमेंट रह जाओगे, फिर से आप पुअर रह जाओगे, ओके, तो ये सारी चीजें। What do you understand by horticulture से आप क्या समझते हो, तो भाई एक्वाकल्चर, हॉर्टिकल्चर, सिल्वीकल्चर, ये सब आप पढ़ते ही पढ़ते हो। How can horticulture double the income of farmers को कैसे डबल की है, आप ये पढ़ने की जरूरत ही नहीं है आपको कैसे डबल की। आपको अगर हॉर्टिकल्चर के बारे में पता है तो बस उसके बारे में अच्छी अच्छी बातें लिख दो, ऐसे डबल हो गई भैया इनकम, ठीक है। कि बंदा एक मतलब फार्मर भी कर रहा है, क्रॉप भी उगा रहा है, थोड़े से डोमेस्टिक एनिमल भी पाल रहा है, थोड़ी सी वेजिटेशन कर रहा है, तो इस तरह से वो दो तीन काम एक साथ कर सकता है। एक में घाटा हो गया, मान लो क्रॉप अच्छी नहीं हुई इस साल, तो उसके पेट एनिमल्स ने अच्छा दूध दे दिया तो उसकी कमाई हो गया, वेजिटेशन उसका अच्छा हो गया तो उससे कमाई हो गई। तो इस तरह से इसके फायदे आप लिखा लिख सकते हैं इजीली। मैं आपको इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ सोचने का तरीका बता रहा हूँ, nothing else. Okay, which activities are included in service sector में कौन कौन सी एक्टिविटीज इंक्लूडेड हैं। ओके, ये इकोनॉमी का पहला ही टॉपिक है, ये आप पढ़ते ही पढ़ते हो। Explain the role of tourism, tourism तो डायरेक्ट हमारे उसमें है, सिलेबस में एक्सप्लेन है डायरेक्ट टूरिज्म के बारे में, दो दो जगह पे, एक जगह दो दो जगह पे है, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा तो जाके देखो, मैंने ऑलरेडी ये जो इकोनॉमी की स्ट्रेटेजी वीडियो है ना उसमें बताया कि टूरिज्म और जो उसको कैसे पढ़ना है, वो जाके आप चेक कर लीजिएगा। Write a short note on status and challenges of women education के शॉर्ट नोट लिखना है। भाई कंप्लीटली एनालिटिकल क्वेश्चन है, वुमेन के ऊपर है, वुमेन की एजुकेशन के ऊपर है uh, कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज क्या है। एक गवर्नमेंट ये स्टेक होल्डर हो गया, ठीक है, सोसाइटी क्या सोचती है, दूसरा स्टेक होल्डर हो गया, अपना बैकग्राउंड क्या रहा है, हिंदू धर्म में क्या लिखा है, ठीक है, ये एक तीसरा स्टेटस हो गया। और हमारा जो हमारा जो कल्चर है वो, वो कल्चर भी इसमें स्टेक होल्डर कैसा है, अपना मैट्रियार्कल क्या है, पैट्रियार्कल है, तो मतलब जो इंसान है, जो आदमी है, वो ज़्यादा डोमिनेट करता है कि नहीं करता, ठीक है। बैकग्राउंड में सती प्रथा वगैरह लिख सकते हो कि पहले ऐसा कल्चर था, चलो अभी तो वो नहीं है। इस तरह से आज भी कई जगह पे महिलाओं को बाहर नहीं निकलना दिया जाता, वेस्टर्न कपड़े पहनती हैं तो उनको टोका जाता है, ठीक है। और अभी जो इसमें करंट में आपको लिखना है ना, तो पिछले साल ही जो एक यूनिवर्सिटी में या कहाँ पे स्कूल में, मुझे एग्जैक्टली उसका नाम याद नहीं है, उसमें हिजाब बैन किया गया था। हिजाब बैन किया तो कम्युनिटी ने कितना ज़्यादा वहाँ पे रॉइट्स वगैरह थोड़े बहुत हुए थे, ठीक है, प्रदर्शन हुए थे इनके इसके अकॉर्डिंगली, तो वो ये भी तो वुमेन एजुकेशन को इम्पैक्ट कर रहा था, ठीक है। फिर कोर्ट ने इसके ऊपर क्या आदेश दिया कि भाई नहीं, जो पॉलिसी जो बना रही है आ, कोई भी स्कूल, वो अच्छा ही बना रही है कि सब लोग एक जैसे कपड़े पहन के आओ, इसमें कोई, ताकि किसी में भेदभाव ना हो सके। तो ये सारे वुमेन एजुकेशन को इम्पैक्ट करते हैं। तो कई लोगों ने क्या किया था कि लड़कियों को जब हिजाब बैन किया था तो उनको स्कूल जाने से ही मना कर दिया था कि नहीं आप अब से स्कूल नहीं जाओगी, ठीक है। तो ये वुमेन एजुकेशन को इम्पैक्ट करती है। तो इस तरह से आप चार पांच पॉइंट इजीली निकाल के उनके बारे में लिख सकते हो। Discuss and causes the solution and problem deprived classes, already deprived classes के बारे में बहुत अच्छा बता चुका हूँ आपको पिछला, ठीक है। Explain the meaning and sociological importance of purushartha, पुरुषार्थ के, चलो ये इकोनॉमी में कहाँ से आ गया, ठीक है, सोसाइटी वगैरह हम पढ़ते हो आप। Evaluate the community development programme, community development programme को इवैल्यूएट किया। अभी कम्युनिटी डेवलपमेंट देखो पहले भी पढ़ा था, यहाँ फिर से है, ओके, तो इस तरह से आप देख सकते हो, किनसे पहले भी था, यहाँ पर भी है। Okay, discuss the objective and function of World Health Organization. World Health Organization की क्या इंपॉर्टेंस है, ये सारी चीजें आप पढ़ चुके हो, मैं बता चुका हूँ आपको, ठीक है। चलो अब ये 2021 का, दो हज़ार, आई थिंक बाईस का हो गया आपका, हम्म, 2022 का हो गया, 2020 का हो गया। अब ये, अ, 2021 का पेपर और जल्दी जल्दी देख लेते हैं। What the instrument of fiscal policy, fiscal policy आप इकोनॉमी में डायरेक्टली पढ़ते हो। In which sector of the foreign direct FDI not allowed, किसमें बैन है एफडीआई, या डिफेंस वगैरह सेक्टर है ना, तो उसमें थोड़ा सा, अ, जो एफडीआई है वो बैन है, ठीक है। अभी के क्या रूल्स हैं वो आप नए पढ़ के जाइएगा, तो एफडीआई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। Foreign direct investment, when, uh, when was ASEAN formed, अब जो मैंने आपको फंड वगैरह के बारे में बताया तो एशियन जो, uh, है वो कैसे फॉर्म हुई थी, ठीक है। And member of countries are the time of system, कौन कौन सी आसियान कंट्रीज कौन सी हैं, वो सारी चीजें या प्री के लिए भी पढ़ते हो। What the major objective of Indian promotion policy, इसके नए नए ऑब्जेक्टिव क्या है भैया। इंडियन प्रमोशन पॉलिसी तो इंडस्ट्रियल प्रमोशन पॉलिसी तो इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए ही तो बनाई है, ताकि उनको आ, सस्ती बिजली 24 आवर बिजली मिल सके, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी मिल सके, पानी मिल सके 24 आवर, उनके अप्रोच रोड बहुत अच्छा हो, अप्रोच रोड मतलब वहां पे पहुंचने का तो कनेक्टिविटी है वो बहुत अच्छी हो। तो ये सारी चीजें आप इनकी लिख सकते हो। ऑब्जेक्टिव आपको नहीं पढ़ा, आपको नहीं पता इंडस्ट्रियल प्रमोशन पॉलिसी क्या है, तब भी उनको ईजिली लैंड मिल जाए, जो इंडस्ट्री सेटअप करने के लिए लैंड ईजिली मिल जाए, ये सारे जहां लैंड पे से जो लोगों को हटाया गया उनके लिए भी उनको इजीली मुआवजा वगैरह मिल जाए, ये कुछ भी लिख दो यार। देखो मैंने आपको कई सारी चीजें बता दी यहाँ पे बैठे बैठे, कौन सी मैं इतनी सारी चीजें लिख के लाया हूँ या याद कर रहा हूँ मैं बैठे बैठा, ये सारी चीजें ऐसे ही होती हैं, ठीक है। कोई इनको, कोई इनको बहुत डिटेल में पढ़ के नहीं जाता कि ये ऑब्जेक्ट बहुत डिटेल में याद करके गया है, एकदम रट्टाफिकेशन करके गया है। भाई जो रट्टाफिकेशन करके जाओगे वो तो कभी नहीं आएगा, तभी तो ये मेंस है, मेंस में तो थोड़ा एनालिटिकल चलना ही पड़ेगा आपको। Where is the global skill park in Madhya Pradesh situated, भैया फैक्चुअल है यार, क्या बोलूं इसका। How many units were registered, भैया फैक्चुअल है, कितनी यूनिट रजिस्टर्ड हुई। मैं तो इस क्वेश्चन को आई थिंक अगर मेरे, मेरे टाइम पे आता तो मैं इसे छोड़ ही देता, कंप्लीटली छोड़ देता मैं, नहीं यार मैं इसको सॉल्व मतलब अटेम्प्ट, अटेम्प्ट ही नहीं करता, ठीक है। When was Sarva Shiksha Abhiyan launch, Sarva Shiksha Abhiyan कब लॉन्च हुआ, जनरली इसको पढ़ के जाते हैं, इसको तो मैं भी नहीं छोड़ता। <laughs> Who was the chairman of the university education commission, कौन है चेयरमैन मुझे क्या पता, ठीक है। <laughs> What the child labour according to child labour, अब चाइल्ड लेबर के अकॉर्डिंग, चाइल्ड लेबर जो एक्ट है ना उसके अकॉर्डिंग चाइल्ड लेबर कौन है, ठीक है। तो ये एक्ट आप पढ़ के जाइएगा, तो जो मोटे मोटे जो एक्ट है ना उनको आप पढ़ के जाइए, चाइल्ड से रिलेटेड है, वुमेन से रिलेटेड है, ठीक है, एनवायरनमेंट से जो वाटर एक्ट है और एयर एक्ट है, वो ये जनरली एक्ट आप पढ़ के जाते हैं, okay. Which rituals are celebrated before birth, before birth से कौन आ, कौन से पहले गोद भराई गोद भराई होती है ना, ऐसा ही कुछ, ठीक है। तो वो सारी चीजें। राइट द नेम ऑफ पुरुषार्थ, अब पुरुषार्थ देखो वहां पर भी आ गया, यहाँ पर भी आ गया, मतलब इंपॉर्टेंट है, दोबारा पढ़ के जाएंगे, ठीक है। आश्रम्स राइट ऑर्डर में लिखो, कौन सा किसके बाद आश्रम है। हम्म, write the purpose of Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya, what is इसका पर्पस क्या था, पता हो तो लिख देना, नहीं नहीं पता हो तब भी लिख देना। पर्पस क्या होगा विद्यालय का, <laughs> ठीक है। और बालिका मतलब लड़कियों के लिए, तो अब तो लड़कियां पता चल गई, विद्यालय पता चल गया, तो पर्पस आप लिख नहीं पाओगे क्या? अब मुझे बताओ, इतना मैंने आपको पेपर डिटेल में बता दिया, आप क्या क्या लोगे, कौन सा क्वेश्चन आपका छूटने वाला है अब? राइट द बस जो फैक्चुअल है वो छूटेंगे, अगर वो भी कब छूटेंगे जब आप बिल्कुल ही पढ़ के नहीं जाओगे।
बिल्कुल पढ़ के नहीं जाओगे तब छूटेंगे। जब आप पढ़ के जाओगे तो फैक्चुअल के भी अगर आपके टेन क्वेश्चन है तो उसमें से फाइव तो इजीली फैक्चुअल, इतना तो जानकारी याद रहती है ना, बाकी सब तो मैंने एनालिटिकल बता ही दिया आपको, ठीक है। देखो मिड डे मील स्कीम, ठीक है, इंपॉर्टेंट एजुकेशन की स्कीम्स है, उनको आप पढ़ के जाओगे, अच्छी अच्छी जो मेजर मेजर स्कीम है पहले उनको पढ़ोगे, फिर जो माइनर स्कीम है उनको पढ़ोगे, ठीक है। डिस्कस अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में भाई डिटेल में बता चुका हूँ, ठीक है, जो वीसीएस साइकिल अभी बताई थी। What do understand bank rate policy, economy का देखो ओपन मार्केट ऑपरेशंस आ चुका है, ठीक है, पहले भी आ चुका है ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया। बैंक रेट पॉलिसीज क्या है, बैंक रेट भैया बहुत इजी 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 मतलब ईजीएस्ट क्वेश्चन है ये, इकोनॉमी में ये चीज पढ़ते ही पढ़ते हो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। Write the schemes run by Madhya Pradesh for the farmers prosperity. अब मैंने बताया ना फार्मर्स के ऊपर जो भी स्कीम्स हैं वो आपको पढ़ के ही जानी है, तो आप इजीली उनके चार पांच स्कीम का नाम इजीली धड़ाधड़ धड़ा लिख सकते हो। सर्विस सेक्टर क्या है, ठीक है, what the contribution of service sector, agriculture, service sector, manufacturing sector, ये तीन सेक्टर होते हैं ना इंपॉर्टेंट। तो पहले इंडिपेंडेंस के टाइम पे इनका कितना रोल था, अभी सर्विस सेक्टर बहुत अच्छा ग्रो कर गया है इंडिया का, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर उतना अच्छा ग्रो नहीं किया है, एग्रीकल्चर सेक्टर की डाउनग्रेड आ गया है, पहले मतलब मान लो कि I think so fifty sixty percent dependence थी, अभी तो बहुत आ, कम रह गई है, नहीं शायद एट्टी थी, सेवेंटी एट्टी मुझे याद नहीं अच्छे से, ठीक है, अभी तो फिफ्टी परसेंट के डिक्लाइन हुआ है, मतलब एग्रीकल्चर जो डिपेंडेंस है लोगों का। Okay, what is the key element of Beti Bachao Beti Padhao के की एलिमेंट क्या है, भैया नहीं पढ़ा तब भी आप लिख सकते हो कि बेटी बचाओ क्या फायदा होगा कि बेटी को बचाओ और बेटी को पढ़ाओ, उनकी ग्रोथ करो ताकि समाज अपना आगे बढ़ सके, समाज में हर किसी को बराबर अधिकार मिल सके, वुमेन को बराबर अधिकार मिल सके आदमी के तुलना में, ठीक है, पुरुष प्रधान समाज नहीं होना चाहिए ना, that's why. What measures should be taken by the government to provide health care facility to transgender. अब यहाँ पर ट्रांसजेंडर पर्सन तो तीन ही तो कम्युनिटी है, मैन, वुमेन, मैन के बारे में तो कभी क्वेश्चन आता ही नहीं है यार, ठीक है, या तो वुमेन के बारे में आएगा, ओके, या चलो ट्रांसजेंडर के बारे में आ गया, थोड़ा चाइल्ड के बारे में भी पढ़ के जाना, ठीक है, गर्ल्स के बारे में पढ़ के जाना, <clears throat> और चाइल्ड के बारे में एक तो इनके लेबर लॉस वगैरह होते हैं उनको पढ़ के जाइएगा, ठीक है, और चाइल्ड के बारे में क्या आजकल मोबाइल का क्या इंपैक्ट है, ऑलरेडी यूपीएससी 2023 में क्वेश्चन था कि चाइल्ड के ऊपर मोबाइल का क्या इंपैक्ट आ रहा है, तो ये आप पढ़ सकते हो, ठीक है, ये पढ़ के ही जाना है कि क्या क्या इंपैक्ट है, फिजि, फिजिकल एजुकेशन के लिए कितना जरूरी है, ठीक है, एलिमेंट्री एजुकेशन के ऊपर क्वेश्चन आ ही चुका है, दैट्स ऑल, ओके, ये सारी चीज आपको पढ़ के जानी है। और माल माल न्यूट्रिशन मतलब क्या बोलते हैं, कुपोषण, बच्चों में कुपोषण फैलता है ना, उसके ऊपर भी क्वेश्चन है, तो चाइल्ड से देखो कितने सारे डायमेंशन निकल आते हैं। What the eight type of marriages, history का डायरेक्ट क्वेश्चन है, ठीक है, एट टाइप मैरिजेस क्या है, प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है। एज पर द सेंसस, देखो सेंसस 2011 अच्छे से पढ़ के जाना है क्योंकि फिर से क्वेश्चन आ गया। What are sexually transmitted diseases, ठीक है, कौन सी कौन सी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज है, हेल्थ के टॉपिक में है ये question. Describe the methods of measuring national income के तीन मेथड्स होते हैं ना, expenditure method, production method, value addition, value value addition method, ठीक है, तो ये तीनों मेथड आपको पढ़ के जाने हैं।
कौन कौन से मेथड है, जो जीडीपी वगैरह पढ़ते हो ना, जीडीपी, ठीक है, तो इसमें ये सारे टॉपिक्स आते हैं। और इंडिया कौन सा इसमें से यूज करता है वो भी आपको पता होगा, नहीं पता है तो आप पढ़ोगे ही पढ़ोगे, ठीक है। Write any five major causes that bring disequilibrium in the balance of payment. Balance of payment आप बहुत अच्छे से पढ़ पढ़ के जाते हो तो उसके फाइव मेजर एलिमेंट भी आप इजीली निकाल सकते हो, ठीक है। State the causes of increase in increase in population, population आप पढ़ के ही जाओगे, ठीक है, तो क्या क्या कॉसेज हैं पॉपुलेशन बढ़ने के, तो ये सारी चीजें आप यहाँ पे लिख सकते हो। इफेक्ट, उनका इकोनॉमी पे इफेक्ट क्या है, कंप्लीटली एनालिटिकल क्वेश्चन, किसी किताब में ना लिखा हो, आपने ना पढ़ा हो तब भी आप इजीली लिख सकते हो। एम्प्लॉयमेंट वही, अनएम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयमेंट वही, ठीक है। और यहाँ पे इंडस्ट्री को लिंक कर सकते हो, जो इंडस्ट्रीज का एक क्वेश्चन आया था ना, ठीक है, उसको लिंक कर सकते हो। भाई इंडस्ट्री आएंगी तभी तो एम्प्लॉयमेंट ज्यादा बढ़ेगा। आजकल जो एमपी की इकोनॉमी है किस पे डिपेंडेंट है, वो एग्रीकल्चर इकोनॉमी है ज्यादातर, ठीक है। ये आर्टिकल है फिफ्टीन फोर फिफ्टीन फाइव स्टिमुलेशन, ये पॉलिटी से आप इजीली कर सकते हो इसको, ठीक है। यहाँ पे देखो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आपको पढ़ के जाना हो तो इसमें इनका मतलब भी आपको समझ में आ जाएगा। डिफाइन कल्चर एंड आउटलाइन, ये कल्चर सोसाइटी का पार्ट है, ओके। कल्चर आपको पढ़ते ही पढ़ते हो। Family court, family court and jurisdiction, ये सिंपल सा पॉलिटी का क्वेश्चन है, पॉलिटी में आप पढ़ोगे ही पढ़ोगे family court, okay. Discuss the context and the purpose of ICDS to combat malnutrition, ICDS का फंक्शन क्या है, नहीं पता हो तो आप इसको कर लो। नॉन कम्युनिकेशन डिसीज क्या है, पढ़ के ही जाता है हर कोई। तो ये हो गए तीनों, आ, तीन साल की मैंने पेपर एनालिसिस कर दिया आपके लिए। I hope so आपको समझ में आया होगा किस तरह से क्वेश्चन को हैंडल करना है, ये भी समझ में आया होगा। आप मेरे सारी वीडियोस को देखिए, ठीक है, आपको बहुत टाइम बचाएंगे, दैट्स माई गारंटी. मैं ऐसे ही कोई वीडियो नहीं बनाऊंगा आपके लिए कि मैं कोई उलूल जुलूल फालतू का सिर्फ वीडियो बनाने के लिए वीडियो बना दूं, ऐसा नहीं है। ऑलरेडी देखो मैं अच्छी अच्छा खासा पैसा कमा रहा हूं, तो मुझे ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है इन सारी चीज़ों में, ठीक है। ये तो बस मेरा एक पैशन है, मुझे क्रेज़ है थोड़ा सा करने का, मुझे खुद पढ़ने का बहुत क्रेज़ है, तो मैं ऐसी ऐसी किताबें पढ़ता रहता हूँ कि जो पढ़ाई से रिलेटेड भी नहीं है, फिर भी बहुत उनमें ज्ञान मिलता है और वही मैं अपने क्वेश्चन में उतार सकता हूँ, ठीक है, ईजिली, अगर मैं इनका आंसर लिखता तो, तो दैट्स वाई. तो चलो ठीक है, आपको आई होप सो समझ में आ रहा होगा। आई ऑल्सो होप सो कि आपको मेरे वीडियोस बहुत अच्छे लग रहे होंगे। अगर बहुत अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। वैसे यहाँ तक कोई पहुँच नहीं पाता है, अगर आप पहुँचे हैं तो literally I, I want to say that you are a very serious person for your education, very serious student, very serious aspirant. आप जरूर क्रैक करोगे क्योंकि अब आपने एनालिसिस करना सीख लिया है। चलिए my dear friends, thank you very much.